जो भी बातें अभी होंगी बहुत ध्यान से और गौर से सुनना। डेली टाइम फ्रेम पर कुछ चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे, बाकी डाटा एनालिसिस के ऊपर थोड़ा बहुत डिस्कशन होगा, वो सारी चीज़ें, और हर चीज़ नोट करते चलिएगा जो भी हम बातें बताएंगे। बेसिकली डेली टाइम फ्रेम के रीडिंग के ऊपर ये पूरा का पूरा अपना डिस्कशन होगा आज। इसमें वॉल्यूम का क्या रोल प्ले होगा, एनएससी से किस तरह से हम लोग अपनी रीडिंग को हेल्प करते हैं, ये सब कुछ, बाकी लेवल्स किस तरह से ड्रॉ होंगे, एंड एक जो बायस बनता है अपना, जो पॉइंट ऑफ व्यू हमारा रहेगा, बाई करते हैं सेल करते हैं, कुछ कुछ उस जगह पर जाने का पूरा प्रयास करेंगे। सबसे पहले आ, हम लोग क्या करते हैं ना कि डिलीवरी वॉल्यूम्स जो होती हैं इनको चेक कैसे करेंगे कि पर्टिकुलर किसी स्टॉक के अंदर डिलीवरी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं या नहीं हुए हैं। क्योंकि जो नॉर्मल चीज़ें हैं लाइक कि वॉल्यूम्स के जो ब्रेकआउट होते हैं वो हमें दिख जाते हैं, ये हम चार्ट के ऊपर देख लेते हैं। चार्ट के ऊपर कैसे कि जैसे नीचे हम लोग वॉल्यूम्स का सेगमेंट अपना ऑन करते हैं वहीं दिख जाते हैं कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो चुके हैं। अब ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट क्या होते हैं, अपनी प्रीवियस किसी भी कैंडल से ज़्यादा अगर वॉल्यूम किसी भी एक बार में आती है तो हम उसको कहते हैं वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए। यहाँ देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। अब क्या होगा, अब वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कब होंगे, मान लो इसके आगे दो तीन चार वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, नहीं हुए। अब अगर हम कहें कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमें देखने हैं, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, ये पहचानेंगे कैसे, तो वॉल्यूम्स का अपनी प्रीवियस किसी भी कैंडल के ऊपर, मतलब प्रीवियस किसी भी कैंडल से ज़्यादा की वॉल्यूम्स को क्रिएट करना ज़रूरी है, ज़्यादा वॉल्यूम्स आएंगे। तो देखो लास्ट बार ये थी, सेकंड लास्ट, और लास्ट बार ने सेकंड लास्ट बार के सेकंड लास्ट बार से ज़्यादा की वॉल्यूम्स जनरेट की, which is called volume breakout. अब फिर से वॉल्यूम अपनी नॉर्मल स्पीड में आ गया, नॉर्मल इन द सेंस कि ठीक है, ठीक ठाक वॉल्यूम्स आ रहे हैं। फिर से देखो वॉल्यूम्स यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया, मतलब अपनी लास्ट बार से ज़्यादा की वॉल्यूम्स यहाँ, which is called volume breakout. तो ये तो नॉर्मल वॉल्यूम्स हैं, हमें दिख जाती हैं। ये शो करती है कि डेली बेसिस पर, डेली बेसिस पर कितनी वॉल्यूम्स हमारी ट्रेड हुई हैं।
ये टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज इनको कहा जाता है टेक्निकल लैंग्वेज में, टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज, ठीक है। अच्छा, डिलीवरी वॉल्यूम्स क्या होती है? का मतलब लगभग लगभग लोगों को मालूम होता है, जिन्हें नहीं मालूम सिर्फ उनको ही मैं बता रहा है। डिलीवरी वॉल्यूम्स होता है कि स्टॉक को हमने उसी दिन खरीद के सेम डे नहीं बेचा, हमने बाई तो किया, क्वांटिटीज अपनी उठा ली, पूरा माल उठाया है और हम उसको होल्ड कर ले गए, इसे कहते हैं घर ले जाना। हम उतनी क्वांटिटीज घर लेके गए, मतलब मेरे डीमैट अकाउंट में पड़ी है, अब वो जब तक चाहो रख लो। ये पता कैसे चलती है, पता कैसे चलती है इसके ऊपर बाद में आते हैं, पहले इसका यूज देखो क्या है, ये पता चलना क्यों जरूरी है। क्योंकि मान लो एक रेंज के अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट का हो जाना, मान लो प्राइस अपना एक रेंज के अंदर रुका हुआ है ऐसे। अब यहाँ पर क्या है कि जो नॉर्मल कैंडल है ना, ये वाली, इसकी जो वॉल्यूम्स हैं वो कम है, कम इन द सेंस सेकंड वाली वॉल्यूम से कम वॉल्यूम्स प्रीवियस कैंडल के अंदर है। तो ये तो टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज से हमें पता चल गया कि वॉल्यूम्स हमारी कम है प्रीवियस कैंडल में और इसमें ज़्यादा है, मतलब प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हो रहे हैं। अब अगर इंफॉर्मेशंस का ब्रेकआउट या तो अप साइड की तरफ हो, मूव अच्छा मिलेगा, नहीं तो फिर डाउन साइड की तरफ हो, इससे मूव्स अच्छे मिलते हैं। ओके, अब इसमें डिलीवरी वॉल्यूम्स का क्या रोल होगा? टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज के ब्रेकआउट है, अच्छी बात है, लेकिन अगर इसी में हम लोग डिलीवरी वॉल्यूम्स को भी जोड़ दें और अगर उनका भी ब्रेकआउट हमें देखने को मिल जाता तो ये और अच्छी बात हो जाती है, फॉर्मेशन और स्ट्रांग हो जाती है। इसको देखने के लिए सिंपली चले जाना, आप ड्राइंग्स डिलीट कर देते हैं, एनएससी की वेबसाइट पर जाकर के डिलीवरी वॉल्यूम सर्च कीजिएगा। सबसे ऊपर में आता है सिक्योरिटी वाइज आर्काइव्स इक्विटीज, इस पर क्लिक कर देना क्लिक। अब हमें ये देखना है, यहाँ देखो पहले से ही है security wise price volume and deliverable positions data, इस पर क्लिक करे रहना। अब यहाँ पर जिस भी स्टॉक को आपको देखना है, मान लीजिए कोई भी स्टॉक, जैसे आयुष माइक अनम्यूट कीजिए अपना जरा, आयुष के स्पीकर में प्रॉब्लम रहती है। आसिफ आप माइक अनम्यूट कीजिए। आसिफ आवाज़ आ रही है आपको?
हाँ आ गए ना।
ठीक है, किसी भी एक स्टॉक का नाम लीजिए।
अभी ले लो ल्यूपिन ले लो ल्यूपिन।
देखो यहाँ पर माइक अपना म्यूट कर लीजिए आप। ल्यूपिन का हमें सर्च करना है। यहाँ पर ये क्या दिखा रहा है, वन डे। आप वीकली पर आ जाओ तो वीकली से क्या है ना, ये पूरी डिलीवरीज दिखा देगा कि किस दिन कितनी डिलीवरीज उठाई गई हैं। तो यहाँ पर क्या है, 67, उसके अगले दिन और कम हो गई, 63 हो गई, उसके अगले दिन और कम हो गई, 43 हो गई, लेकिन 43 के बाद देखो 54, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। यह हमें कैसे पता चला? इस शीट से कि डिलीवरेबल जो क्वांटिटीज हैं वो ज़्यादा उठी थी। वैसे ही आपको अगर हम एक एग्जांपल दें, हम्म, एक ट्रेड हमने किया था लास्ट वीक, ये तो बाटा, हाँ बाटा इंडिया था। देखो बाटा इंडिया में हम दिखाते हैं आपको। अब बाटा इंडिया के अंदर देखिए, इससे हमने ट्रेड किया था कब, ट्वेंटी फर्स्ट को, ट्वेंटी फर्स्ट को ट्रेड किया था। ट्वेंटी फर्स्ट को ट्रेड करने के पीछे का रीज़न ये था क्योंकि उसके एक दिन पहले जो वॉल्यूम्स थी सेवेंटी सेवन थाउजेंड थी, उसके बाद अचानक से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, वन सेवेंटी फाइव वॉल्यूम्स हो गई, उसके नेक्स्ट डे फिर से बढ़ गई। हमने ट्रेड कब किया था, ट्वेंटी वन को। तो ट्वेंटी वन को, अ, नहीं, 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 हमने ट्रेड किया था इसे ट्वेंटी सेकेंड को। ट्वेंटी सेकेंड को इसलिए ट्रेड किया था क्योंकि ट्वेंटी वन को वन सेवेंटी फाइव वॉल्यूम्स आई थी, और जिस दिन हमने ट्रेड किया था उस दिन और भी ज़्यादा वॉल्यूम्स आई थी, जिस वजह से मूव बहुत बड़ा आया था। एक चीज़ जो यहाँ पर देखने वाली है, जो हम क्लियर करना चाह रहे हैं कि इस तरह से हमें पता चलता है कि पर्टिकुलर किसी के स्टॉक के अंदर डिलीवरी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं। अब, अ, बाटा इंडिया के अंदर आप आ जाओ, यहाँ पर हमें ये तो पता चल गया कि देखो यहाँ पर वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट हैं। जैसे आप इस वाली कैंडल को मार्क कर लो, ट्वेंटी को, ट्वेंटी का हाई मार्क कर लो, यहाँ पर दिख गया ना कि ट्वेंटी वन में कैंडल तो बहुत नन्ही सी बनी है, छोटी सी बिल्कुल, लेकिन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, जो टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज़ हैं नॉर्मल वॉल्यूम्स, इनके ब्रेकआउट हो गए। यहाँ पर हम देख रहे हैं जाकर के तो, अ, ट्वेंटी वन को और भी ज़्यादा वॉल्यूम्स आई हैं, वन सेवेंटी फाइव वॉल्यूम्स आ गए। अब हमें ये पता चल गया कि यहाँ पर तो देखो और भी ज़्यादा मतलब डिलीवरी वॉल्यूम्स भी उठी हैं, तो फिर तो ऐसा हो सकता है कि यहाँ पर एक, एक तरह का प्रेशर क्रिएट हो रहा है। अगर हमें ब्रेकआउट मिल जाता है तो अच्छा मूव मिल सकता है, चांसेस ज़्यादा हैं। अभी हमने शायद यहाँ पर कहा कि मूव अच्छा मिला था, नहीं मूव अच्छा नहीं मिला था, साइडवे हो गई थी पूरी मार्केट। फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे ना तो पता चलेगा ट्रेड तो हमने एग्जीक्यूट कर दिया था इस एक जगह पर, लेकिन कहीं नहीं गई मार्केट, वो साइड में पड़ी हुई थी, कोई मूव नहीं मिला। अचानक से देख रहे हैं एक मूव आएगा, अब क्योंकि ये अपनी हिट लिस्ट में तो है नहीं कि हम उसको ट्रेड करेंगे, अगर ये रडार पर आ गए तो हो सकता है हम ट्रेड कर दें, अदरवाइज अभी ये प्रयास में नहीं है। लेकिन मूव देखना इसके अंदर, अब बाटा इंडिया का जो नेचर है अपना, जिस दिन चलेगा ना मॉर्निंग में ही एक एक परसेंट की दो तीन कैंडल बना देगा और पहुंच जाएगा आसमान पे, फिर पूरे दिन वो रुलाएगा सबको, साइड पे पड़ा रहता है। यहाँ पर मौका बढ़िया था ट्रेड करने का, लेकिन मूव नहीं मिल पाया। फिलहाल ये सब बात की बातें हैं। हमें क्या पता चला कि डे टाइम फ्रेम की रीडिंग्स के साथ साथ वॉल्यूम्स की रीडिंग या वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट को अगर हम देखते हैं तो हमारी रीडिंग्स और भी ज़्यादा ये स्ट्रांग हो जाती हैं। दूसरी चीज़, एनएससी की वेबसाइट पर आइए आप, जैसे अंबुजा सीमेंट है। अब अंबुजा सीमेंट के अंदर एक एरिया काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हम ये अपना सपोर्ट तो मार्क कर लेते हैं, चलिए ये हमने देख लिया। अब प्राइस का ये सपोर्ट बहुत ज़रूरी हो गया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको पता है अंबुजा सीमेंट के अंदर बल्क डील्स हो रही है, लास्ट डे भी हुई थी, मतलब हैवी क्वांटिटी में यहाँ पर डिलीवरी वगैरह उठाई जा रही है बहुत ज़्यादा। ये देखो इसकी वॉल्यूम कितनी, चौदह मिलियन वॉल्यूम्स थी, इधर तो कम है लेकिन वॉल्यूम्स भयंकर। ये पता कैसे चलता है, इसके लिए भी एनएससी पर ही आना आप। एनएससी पर जो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आ जाना आप तो डेली रिपोर्ट्स पर, ठीक है। यहाँ देखो कई सारी रिपोर्ट्स आ जाएंगी अपने सामने। आप क्या करना, इसमें से ढूंढ लो कि बल्क डील वाला, बल्क डील वाली रिपोर्ट कौन सी है। यहाँ पर भाव कॉपी तो जिप में है, इनको ओपन करने में फिर नाटक होता है बहुत ज़्यादा, ये किसी दिन और बताएंगे आपको हम। बल्क डील पर आते हैं। भाव डाटा क्या होता है, भाव कॉपी, कि इसमें सब कुछ होगा। ये एक डाटा है, आप इसको रिकॉर्ड करके डाउनलोड करके अपने पास रख लो। एक स्टॉक के अंदर कितनी डिलीवरीज उठी हैं, कितनी टोटल क्रेडिट क्वांटिटीज थी, क्या उसका हाई था, लो कितना था, ओपन प्राइस कितना था, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा यहाँ पे। एक फोल्डर बना करके किसी भी एक स्टॉक को अगर आपको अपनी रडार पर सेट करना है तो उसका भाव डाटा यहाँ से आप डाउनलोड करके अपने एक फोल्डर में सेव करो पर्टिकुलर उस स्टॉक का। सिर्फ एक का नहीं मिलेगा, जितने भी स्टॉक लिस्टेड है एनएससी के अंदर सबका डाटा आपको इसके अंदर मिलेगा, भाव, भाव कॉपी के अंदर। ये किसी और दिन बहुत ज़्यादा मतलब गूढ़ नहीं है कि इसके लिए पर्टिकुलर कोई अलग से क्लास लेनी पड़े। क्लास खत्म हो जाने के बाद में इसकी वेबसाइट पर आ जाना एनएससी की, और वेबसाइट पर आ जाने के बाद में भाव डाटा यहाँ से कर लेना डाउनलोड, उस जिप में है, जिप ओपन कर लेना। अब ओपन करने के बाद में बहुत सारे आपके पास लिस्ट आ जाएगी स्टॉक्स की, बहुत सारे स्टॉक्स होंगे। हर एक स्टॉक का उस दिन का जो भी क्रिया, क्रियाकलाप होगा वो सारा का सारा इसके अंदर रिकॉर्डेड होता है, उसको उठा के देख लो आप, आज का, कल का, परसों का, उसके बाद का करते रहो। डाटा एनालिसिस में भाव काफ़ी बहुत हेल्प करता है, लेकिन इसे रोज़ करना पड़ता है।
वरना ऐसे आप सोचो कि चलो आज मन नहीं है, कल कर लेंगे, तो कल आपको मिलेगा, लेकिन कल उसी स्टॉक का मिलेगा, दोबारा आपको नहीं मिलेगा उसका। और अगर सेम डे करोगे तो सबका डाटा आपको एक ही फाइल में मिल जाएगा। अब आते हैं मेन पॉइंट पर अपने। आ, यहाँ पर बल्क डील कहाँ पर गई? ट्वेंटी थर्ड की। ट्वेंटी थर्ड की हमें चाहिए बल्क डील्स, ये रही, इसको डाउनलोड कर लो। ब्लॉक डील्स, ये देखिए अंबुजा सीमेंट है ऊपर से लेके नीचे तक। अब यहाँ ये है क्लाइंट नेम, साफ साफ हो जाए, ठीक है, ये क्लाइंट नेम हो गए अपने। अंबुजा सीमेंट तेईस तारीख, सिंबल नाम, सिक्योरिटी नेम और ये क्लाइंट नेम, किसने कितना माल उठाया, ये सब कुछ मिल जाएगा। K I F S Finstock limited, Saurabh, ये वेरिशन, मतलब सारे हैं, टाटा, आई सी आई सी आई, इन्वेस्टोग्राम, सारे के सारे हैं। कोई हैंड राइज अभी मत कीजिए, जो क्लास खत्म होगी तो उसके बाद में डिस्कशन करेंगे, तब ये सारी चीज़ें कर लीजिएगा। तो इन्होंने इतना सब कुछ उठाया हुआ है। अभी डाटा हमारे पास आ गया, कितनी क्वांटिटीज ली हैं और किस प्राइस पर उठाया है, सब कुछ मिल गया। ये देखो कितनी हैवी हैवी क्वांटिटीज हैं। हम्म, माइक अनम्यूट कीजिए, करिए क्वेश्चन आंसर कीजिए, करने के बाद में क्लास हम खत्म करते हैं, हम बाद में पढ़ा लेंगे, आप लोग पहले क्वेश्चन आंसर कर लीजिए फटाक से।
सर स्क्रीन दिख नहीं रहा है सर।
करिए सब लोग, सब लोग क्वेश्चन आंसर करिए एक एक करके, सब हैंड राइज कर दीजिए सब लोग जिनको भी करना है। क्वेश्चन आंसर करके क्लास अभी हम खत्म करते हैं। हाँ बोलिए रुद्र साहब, कहिए।
सर स्क्रीन दिख नहीं रहा है सर।
स्क्रीन नहीं दिख रही है,
हम्म।
ओके,
जो आपने लास्ट एनएससी का जो साइट खोला है ना वही दिख रहा है। जो आपने डाउनलोड किया है, जो स्टॉक के बारे में डिस्कस किया है, प्राइस और कहा है ना, वो कुछ नहीं दिख रहा है।
अभी तो डाटा ही खुला हुआ है ना, अभी तो कोई चार्ट नहीं खुला अपने सामने,
नहीं सर, डाटा भी नहीं दिख रहा है सर।
ये कैसे हो सकता है? अजय साहब माइक अनम्यूट कीजिए अपना जरा। आपको भी नहीं, हाँ आपको भी स्क्रीन नहीं दिख रही है
हेलो। हाँ सर, स्टक हो गई है वीडियो ना, स्टक हो गई है।
वीडियो स्टक हो चुकी है।
अभी दिखी?
हाँ अब क्लियर आ रहा है, एक्सेल फाइल दिख रहा है।
ठीक है, तो यहाँ देखिए डेट्स हम लोगों की दिख रही हैं सारी। डेट्स के बाद में सिंबल्स और सिक्योरिटीज वगैरह सारे हैं। अच्छा, जिनके क्लाइंट्स हैं इनके सबके नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। सिर्फ अंबुजा सीमेंट नहीं, क्योंकि अंबुजा के अंदर ज़्यादा वो चल रहा है। इसके अलावा देखिए बाकी और भी स्टॉक हैं सारे के सारे। अब जितनी क्वांटिटीज उठाई गई हैं और जितने प्राइस पर उठाई गई हैं, ये सब कुछ यहाँ पर है। अब देखो कितने का माल लिया गया होगा यहाँ करीब, सिर्फ अगर एक ही ने लिया है तो इतनी क्वांटिटीज है, मतलब अरबों रुपए का ऑर्डर लगा है अरबों रुपए का, ये कब हुआ है? तेईस तारीख को। प्राइस क्या है? छः सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे अंबुजा सीमेंट। अब तेईस तारीख को देखो, अगर ऑर्डर छः सौ पच्चीस पचास पर लगा है तो अंबुजा को तेईस तारीख को छः पच्चीस पचास पर जाना चाहिए था। ज़्यादातर जो ऑर्डर्स लगे हमारे छः पच्चीस पचास पर ही लगे हैं, छः सौ पच्चीस रुपये के आसपास, छः पच्चीस, छः पच्चीस, छः पच्चीस, छः पच्चीस, छः पच्चीस पचास, एक ही प्राइस पर इतने सारे लोग उन्होंने बिड लगा रखी अपने लिए, हमें इतने पे ही चाहिए, जितना तुम्हारा रनिंग प्राइस चल रहा है मुझसे मतलब नहीं है, हमें जो माल चाहिए वो सारा का सारा इतने प्राइस पर ही चाहिए, छः पच्चीस पचास पे। लेकिन तेईस तारीख को तो मार्केट वहाँ पर आई नहीं, वो तो नीचे ही है। एक बार ड्रॉ करके भी देख लेते हैं कितना है, छः सौ पच्चीस रुपये पचास, ये है ना छः सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे। तो प्राइस तो वहाँ पर आया ही नहीं, मतलब उन्हें क्या तुम्हारा प्राइस चल रहा है, कितने पर तुम बेच रहे हो अपना माल, हमें मतलब नहीं है, हमें छः पच्चीस पर पचास, छः पच्चीस पचास पे चाहिए, अगर बन रहा है तो दे दो, नहीं तो कोई बात ही नहीं। अब ये मान के चलो अगर कोई आपसे सौ दो सौ करोड़ का माल उठाना चाह रहा है, सौ दो सौ करोड़ का माल आपसे चाहता है, वो कह रहा है कि नहीं तुम्हारे प्राइस पर नीचे हमें दो रुपये चार रुपये कि दस रुपये में सस्ता ही चाहिए, तो कैसे भी करके दोगे तुम। ये नहीं कह सकते कि नहीं हमें चाहिए ही नहीं, जाओ जहाँ मिले वहाँ से ले लो, नहीं। कई बार होता है स्टॉक्स प्रोवाइड नहीं करते, बढ़ते चले जाता है। हमारे जैसे ज़िद्दी स्टॉक है, तुम लगा के बैठे रहो, बिड मिलेगा ही नहीं, सालों बैठे रहो, जब आना उसका मन होगा तो वो देगा। अंबुजा सीमेंट तो अंबानी ने इसको उठा लिया ना पूरी तरह से, अंबानी बोल रहे सॉरी अडानी ने, और उनको तो देना ही है, कैसे भी करके माल देना है उनको। कहना हम क्या चाहते हैं, अगर एक आदमी इनका इतना सारा वो कर रहा है, मतलब सोलह सौ करोड़ के आसपास होगा ना ये, सोलह सौ करोड़, सोलह सौ करोड़ का माल इनको चाहिए, बाकी सौ दो सौ करोड़ का तो ये भी लेना चाहते होंगे ना, कोई पाँच सौ करोड़ का लेना चाहता है, कोई हज़ार करोड़ का लेना चाहता होगा, कोई आठ सौ करोड़ का लेना चाहता होगा। इस तरह से इनको कम से कम नहीं तो काफ़ी ज़्यादा माल उठवाना है। हमें इससे क्या पता चलता है? हमें ये पता चलता है कि ये जो एरिया अभी हम लोग ड्रॉ करके बैठे हुए हैं ना, छः सौ चौ छः पच्चीस पचास, ये कितना ज़रूरी है। <laughs> हम लोगों को तो नहीं चाहिए हज़ार दो हज़ार करोड़ का माल, हमें क्या चाहिए? हमें तो जहाँ वो लोग जा रहे हैं हमें फुटप्रिंट्स देख रहे हैं उन लोगों के, कहाँ पर मार्केट के जो बड़े प्लेयर्स हैं वो गेम करना चाहते हैं या उनको कितने पर चाहिए, हमें ये समझ में आ गया।
तो क्या हम लोग चुपचाप बैठे रह सकते हैं जब तक प्राइस हमारा अपने क्रूशियल लेवल पर नहीं आ जाता? क्योंकि हम देख रहे हैं कि प्राइस में ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटीज तो यहीं पर रखी गई हैं और सब बाई करना चाहते हैं। लॉन्ग टर्म में अंबुजा गिरने वाला है, आपको लगता है किसी एंगल से अभी की जो सिचुएशंस बन रही है ये तो ऊपर ही जाने वाली लगती है। इंपॉर्टेंट एरिया भी हमें समझ में आ गया, छः सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे। आगे क्या चाहिए, अपने एनालिसिस को ऐड कर दो और इसके अंदर, और फिर मज़े देखो आप। प्राइस को कैसे भी करके हो सकता है मंडे को गैप डाउन कर दीजिए और भयंकर वॉल्यूम्स आ जाएं। दो दिन, तीन दिन, चार दिन थोड़ा सा नीचे नीचे पड़ा रहे, अचानक से मूव बड़े बड़े, याद है ना बड़ी बड़ी कैंडल्स कभी कभी मार्केट में फॉर्म होती हैं इस तरह की, तीन परसेंट की कैंडल बन रही, चार परसेंट की कैंडल फॉर्म हो रही है, ये होता है। लेकिन ये अडानी का है, है ना, इनके ऊपर जितना लोगों को भरोसा है उतना ही एक पार्ट ऐसा भी होता है कि भरोसा नहीं भी होता है, बहुत पॉलिटिकल इशू पड़ जाते हैं, इस बारे में ज़्यादा बात मतलब नहीं है वो करना, लेकिन फिर भी अपना काम सिर्फ एनालिसिस करने का है। हमें इतना पता चल गया, पता चल गया कि छः सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे ये का एक एरिया है। अब इसके अंदर अपनी एनालिसिस आप ऐड करो, देखो कि और क्या हुआ है और कितनी कितनी चीज़ें उठ रही हैं इसके अंदर। तो अभी जो हमने आपसे बात कही कि डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स किस तरह से करेंगे, कैसे इसके ऊपर हम लोग आगे काम करते हैं, अब इसके ऊपर बढ़ते हैं। तो अभी तक हमने आपको दो तीन चीज़ें बताई। सबसे पहला रिपोर्ट्स को कैसे चेक करेंगे, दूसरा डिलीवरी वॉल्यूम्स को जो उनका इंपॉर्टेंस है क्या होता है, कैसे प्राइस को और भी वो ज़्यादा स्ट्रांग अपने लेवल्स को कर देती हैं, और कहाँ से डिलीवरी वॉल्यूम्स को हम लोग चेकआउट करते हैं। इतना हो गया। अब बढ़ते हैं डे टाइम फ्रेम पर रीडिंग्स Candle By Candle कैसे हम लोग रीड करते हैं। देखो अब मान लो कि प्राइस हमारा किसी एक लेवल से नीचे की तरफ गिरते हुए चला आ रहा है, बहुत ध्यान से सुनना इसको, है ना, सब कुछ इसी के ऊपर है। अगर इस स्किल को आपने डेवलप कर लिया, क्योंकि ये मेरी भी डेवलप नहीं है इतनी अच्छी तरह से, हम कोशिश करते हैं, हम प्रयास करते हैं कि हो जाए, लेकिन कई बार होता है मात खा जाते हैं। लेकिन ये है कि उस प्रोसेस में है, आज नहीं तो कल वो आज से बेहतर ही होंगी, बहुत परफेक्ट हो जाएंगे ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन अगर इसी प्रयास में रहे तो हो सकता है आज से बेहतर कल हम प्राइस को रीड कर पाएँ, और इसी प्रयास में आप भी रहो, वो एकदम से बेहतर नहीं होती। प्रोफेशनलिज्म एक प्रोसेस है, वो साफ झलकता है जब आप चार्ट्स को रीड करते हो। मान लो प्राइस आपका किसी एक लेवल से, यहाँ से उसने एक सपोर्ट क्रिएट किया एंड डाउन साइड की तरफ आ गया। टेक्निकली बहुत सारी क्वांटिटीज यहाँ पर पड़ी होंगी, जैसे ही वो फिल हुई इस एक जगह पर मार्केट फिर से नीचे, ओके, यहाँ पर आ गया, एक नया स्विंग लगा। अच्छा, ये स्विंग लगा है या नहीं ये कैसे पता चलता है? जिस भी कैंडल को आप कह रहे हो कि वो स्विंग क्रिएट कर रही है, तो उस कैंडल का हाई भी ब्रेक होना चाहिए।
लेकिन यहाँ पर तो हाई ब्रेक ही नहीं है ना। बहुत है कहते हैं ना सूक्ष्म महीन। अब जो नया ऑब्जर्वर होगा या जो नया होगा, नया इन द सेंस कितना एक्सपीरियंस उनको नहीं है, तो उनके दिमाग में एक क्वेश्चन उठेगा कि देखो यहाँ पर हमने ये कैसे कह दिया कि इस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं हुआ, यहाँ पर ब्रेक तो हुआ है हाई, तो फिर तो ये स्विंग, स्विंग लो बन गया, बना या नहीं बना, ये तो हो जाएगा ना स्विंग लो। प्राइस तो हमारा नीचे की तरफ आया है। अब अगर इसका हाई ब्रेक नहीं हुआ तो फिर प्राइस इस वाली कैंडल का लो भी तो ब्रेक कर रहा है, ब्रेक करने के बाद में फिर ये नीचे की तरफ आ गया। अगर इस कैंडल का हाई मेरे लिए इंपॉर्टेंट है तो इसके बाद में मतलब इस कैंडल का हाई ब्रेक होने से पहले ऐसी कौन सी कैंडल है जिसका हाई ब्रेक हुआ है। अब आप ये देखो वो कौन कौन सी कैंडल्स हैं जिसका हाई ब्रेक हुआ, मतलब यहाँ कहीं इसका हाई लगा, ये जगह इसका हाई ब्रेक हुआ, लेकिन क्या इस कैंडल के लो को हम लोग स्विंग लो बोल सकते हैं? स्विंग लो कौन सा होगा, मतलब प्राइस ऊपर की तरफ गया और सीधे नीचे की तरफ आ गया। स्विंग लो कौन सा है? इसका लो ज्यादा है ना इस वाली कैंडल से। क्या इसका हाई ब्रेक हुआ? हाँ, इसका तो ब्रेक हुआ। यहां से लेकर के प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया। और फिर से देखो जिस कैंडल को हम लोग as a swing high mark कर रहे हैं, क्या उसका लो ब्रेक हुआ? हाँ हुआ ना। प्राइस तो देखो यहाँ तक गिर के आया, लो ब्रेक हो जाने के बाद में प्राइस हमारा यहाँ तक आया। और जिस कैंडल के, जिस कैंडल के स्विंग को हम लोग swing low as a swing low create draw कर रहे हैं, क्या उसका हाई ब्रेक हुआ? हाँ हुआ ना। प्राइस तो वहां से सीधे ऊपर की तरफ चला गया और हाई ब्रेक हो गया। तो यहाँ पर प्रीवियस कैंडल का भी स्विंग टूट गया और ये हाई भी चला गया। क्लियर है ना? ये तो समझ में आ रहा है। यहाँ पर गौर करने वाली बात क्या है कि प्राइस अपने सपोर्ट को देखो लगातार ब्रेक कर रहा है, ब्रेक कर रहा था, लेकिन एक ये वाला स्विंग लगा देने के बाद में देखो प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया, इसने अपने एक स्विंग को किया प्रोटेक्ट एंड वापस से देखो अपसाइड की तरफ इसने ऑलरेडी ब्रेकआउट कर दिया। तो ये जो स्विंग्स है ना, अब ये होने लग गए हैं प्रोटेक्ट। यहाँ पर भी, ये भी, ये, ये तो एक कैंडल है और ये वाला, ये होने लग गए प्रोटेक्ट। मतलब कि प्राइस हमारा एक डायरेक्शन जो कि मे बी चांस है आने वाले समय में एक अप ट्रेंड का सिग्नल हम लोगों को दे, नीचे की तरफ आके, जो कि हमने कहा था कि गैप डाउन करके और वापस से फिर ये ऊपर की तरफ जाए इस स्विंग के पास में। और ये वाले जो लोज बने हुए हैं, हो सकता है दो या तीन दिन प्राइस इसी जोन में आपको कुछ डांस करती हुई दिखाई पड़े, मतलब साइड वे मूवमेंट।
और इसके बाद से फिर ये अपसाइड, अपसाइड की जर्नी में भी थोड़े दिन तक इसकी हो सकती है। क्या किया हम लोगों ने ये सब? हमने प्रयास किया डेली टाइम फ्रेम से चार्ट्स को रीड करने का, उसको प्रिडिक्ट करने का। गेम ऑफ प्रोबेबिलिटीज है ये पूरा का पूरा, जो चीज़ हम पढ़ना चाहते हैं। तो कभी भी मार्केट में जा करके ये प्रयास मत करो कि चलो जो हो रहा है वो देखते हैं, ये तो हमें करना ही है। लेकिन जिस प्राइस एक्शन को आप चाहते हो price chart पर हमें दिखे, या वो प्राइस एक्शन हमें चार्ट पर दिखे, तो सबसे पहले उसको इमेजिन करो आप क्या देखना चाहते हो। उसके लिए चार्ट की पूरी समझ होनी चाहिए। कैंडल्स के बिहेवियर को समझो। हर स्टॉक का अपना एक बिहेवियर होता है। अभी हमने एक शब्द का यूज किया था विच इज सूक्ष्म, बहुत महीन काम होता है ये। एक एक कैंडल को देखना, एक एक स्टॉक को महीनों तक ऑब्जर्व करना होता है। ये ऑप्शंस की तरह नहीं कि फलाना आपने निफ्टी बैंक निफ्टी उठा लिया, अब जिधर भी कॉल पुट और कॉल पुट करना है करते रहो, है ना। एनालिसिस गई मिट्टी में, हमें उससे मतलब नहीं, हमें तो बस कॉल पुट कॉल पुट करना है। तो ये उसकी तरह आसान नहीं है, यहाँ पर प्रॉपर एनालिसिस लगती है। वो गेम क्षणिक होता है, मतलब बस दो चार दस मिनट का होगा, मजा आएगा, प्रॉफिट कर लोगे तो उसी में खुश रहोगे, लॉस कर लोगे तो उसी में खुश रहोगे। यहाँ थोड़ा सा आपको एफर्ट लगाना पड़ता है, एक एक कैंडल को देखना पड़ेगा, सब कुछ करना होगा। अभी हम लोगों ने क्या किया, एक मोटा मोटा एक समझ में आ गया कि हाँ यहाँ से प्राइस, अब ऐसे आप देखोगे तो मे भी हो सकता है समझ में ना आए कि प्राइस का देखो यार ये तो सपोर्ट बन रहा है, एक ये सपोर्ट बन रहा है, ट्रेंड लाइन भी अगर हम ड्रॉ करेंगे तो सही से ट्रेंड लाइन भी तो ड्रॉ नहीं हो रही है जितना जो टेक्निकल लोग करते हैं, तब फिर हम कैसे पढ़ेंगे इसको। इसका यही एक तरीका है, कैंडल से कैंडल को मिलाओ, कैंडल से कैंडल्स को करो रीड, और उसके बाद फिर आप देखो क्या होता है। ठीक है, तो मोटा मोटा तो हमें समझ में आ गया कि प्राइस हमारा अप ट्रेंड में लग रहा है, कुछ ना कुछ तो वो बात बन सकती है। अब हम आगे बढ़ते हैं, इसको और अच्छी तरह से समझने की कोशिश करते हैं। लो हाई लो, अच्छा ये जो मूव चल रहा है ना, इसको काउंट नहीं किया जाता, ये चल रहा है। अब यहाँ पर देखिए हो क्या रहा है, जैसे जिस कैंडल ने मेरे स्विंग्स लगाए हैं, हमने जिस कैंडल के स्विंग लो से स्विंग हाई मार्क किए ना, याद रखना सारी आ, जो कह सकते हैं कि पॉइंट ऑफ एनर्जी होते हैं ना, वो यहीं पर होंगे जो इम्पोर्टेंस होगी, क्योंकि कोई भी जब हम कैंडल रीड करेंगे तो इन कैंडल से ही शुरुआत होती है। हम लोग इन्हें ही अपनी कैंडल्स मान करके आगे की तरफ बढ़ते हैं, मतलब अपनी मेन कैंडल्स मान के आगे बढ़ते हैं। तो स्विंग हाई स्विंग लो से क्या पता चल गया ना हमको, एक दो और ये तीन कैंडल्स के बारे में पता चल गया। ओके, सबको हम कर देते हैं रिमूव।
अब यहाँ से कुछ कैंडल्स हम मार्क कर लेंगे, इसका लो मार्क कर लिया हमने। अब लो के बाद से देखो क्या हो रहा है, यहाँ पर प्राइस नीचे की दिशा में आ रहा है, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, वॉल्यूम्स कम होने लग गई और प्राइस हमारा एक रेंज के अंदर रुका हुआ है जिसने स्विंग लगाया था। वापस से देखो क्या हुआ, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। प्राइस ने भी प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं दिखाया हमारे लेवल को, बट इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। फिर से देखो प्राइस हमारा हमारे एक रेंज के अंदर रुका हुआ है, लेकिन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए और प्राइस ने एक गैप अप दिखाया, वापस से प्राइस रेंज के अंदर आ गया। अब समझो पूरा गेम क्या हो रहा है, क्या चल सकता है इसके अंदर। प्राइस जिस कैंडल को, थोड़ा सा लॉजिक लगाओ, प्राइस जिस कैंडल को ब्रेक नहीं कर पा रहा था, उसको, जिस कैंडल को ब्रेक करने में इतनी मुश्किल इनको हो रही थी, प्राइस ने दो बार कोशिश की बाहर की तरफ जाने की, लेकिन नहीं जा पाया, वो वापस से रेंज के अंदर आ गया। ऐसा क्यों? चलो हो सकता है गलती से इसने ओपनिंग ऊपर की तरफ दिखा दी हो, ऑर्डर्स फिल करने के लिए गया हो। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ भी एक गैप अप इसने दिखा दिया। अब अगर प्राइस हमारा किसी भी एक लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रहा हो, प्राइस ऊपर जाए तो फिर ऊपर से वो ऊपर ही निकल जाना, ये वापस से रेंज के अंदर क्या करने आ रहा है? ऐसा क्या है इस कैंडल के अंदर कि प्राइस उस लेवल के अंदर ही रुका हुआ है, ये उसके बाहर नहीं जा रहा। गैप अप दिखाता है, वापस अंदर की तरफ आ जाता है। अब क्या हो सकता है, जो प्राइस अभी हमने आपको बताया था, ये वाला एरिया, ये जरूरी हो गया ना। हो सकता है कि प्राइस हमारा इस लेवल तक आए। टेक्निकली मेरे पास दो पॉइंट्स हैं, एक तो इस वाली कैंडल का लो पॉइंट जो 12 की है, 12 अगस्त, 12 अगस्त की कैंडल का लो, और दूसरा जो पॉइंट हमारे पास है वो है 625.50। ये दो पॉइंट ऑफ एक्शन मेरे पास आ गए। अब अगर कोई भी बड़ा गेम होना है तो क्या हम ये मान सकते हैं कि यहीं से हो सकता है? और हमें ये पहले से पता है कि प्राइस में अपसाइड के मूव्स के एक्सपेक्टेशंस भी हैं, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि हम अंबुजा सीमेंट को बाई साइड की तरफ देख सकते हैं विद द लेवल ऑफ 625.50 या फिर 617 या 616.80, यहाँ से जहाँ से मौका मिलेगा वहाँ से बाई करेंगे। हमें ब्रेकआउट चाहिए ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की कैंडल का हाई, ट्वेल्थ अगस्त की कैंडल के हाइस के ब्रेकआउट को हमें कैश करना है।
अभी थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है ना। आप इन सारी चीज़ों को एनालाइज करने के लिए किसी भी तरह का इंडिकेटर लगा दो, कुछ इस तरह के एनालिसिस आप किसी और कोई नहीं कर सकता। अपने आप से एफर्ट लगाओ, कोशिश करो रीड करने की क्या चल रहा है पूरा गेम। आप सोचो यार यहाँ पर ट्रेड कर लेते हैं, यहाँ पर ट्रेड कर लेते हैं, ओके एक काम करते हैं ना यहाँ पर ट्रेड कर लेंगे, या डिक्रीजिंग लोस तो बन रहा है, चलो ठीक है यहाँ पर ट्रेड कर लेंगे। नहीं, हमें प्रॉपर एनालिसिस चाहिए, एक एक पॉइंट। अगर हमने कोई भी लेवल उसके ऊपर ड्रॉ किया तो उसके उस, उसका, उसका एक प्रॉपर लॉजिक हो कि हमने ये काम इसलिए किया है। समझ में आया ना? हमने देख ली दो चीजें कि प्राइस अभी अप ट्रेंड में है और हो सकता है ये अप ट्रेंड अभी शुरुआत होने वाला हो, क्योंकि ये जो अप ट्रेंड अभी हमने बताया कि यहाँ से जस्ट क्या होना कि लो प्रोटेक्ट हो रहा है हमारा, दो जो लोज इसने जो करंट लोज बनाए हैं वो अब प्रोटेक्ट हो रहे हैं। सबसे पहला कौन सा है? ये वाला। दूसरा कौन सा है? ये वाला, या ये, ये लो प्रोटेक्ट हो रहे हैं मेरे। प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, देखो हाई ब्रेक हो रहा है, हाई ब्रेक हो रहा है, यहाँ पर फिर से इसने हाई ब्रेक किया। दिखाता होगा ये बार बार नहीं देखो ब्रेकआउट हो गया, बाई कर लो सब लोग, रिटेलर्स को फंसाने के लिए, क्योंकि अपने पास 1600 करोड़ रुपए नहीं है ना बाई करने के लिए, तो हम लोगों को फंसाएगा। लेकिन जैसे यहाँ पर ऑर्डर्स फिल होंगे, और वो एक दिन में थोड़ी ना होते हैं, जब इतने सारे महँगे महँगे ऑर्डर्स पड़े हुए तो वो एक दिन में फिल नहीं होंगे, हो सकता है उनको समय लगे, और ये होने के बाद में फिर देखना आप साइड की तरफ। ये सब तो गया, अभी एक साइड की बातें हैं। हमें ये समझ में आ गया कि ये अपना एरिया है, हमें देखना है इसको बाई साइड की तरफ, बाकी जो होगा हम देख लेंगे। तो ओवरऑल डेली टाइम फ्रेम से हमें यही सारी चीज़ें समझ में आती हैं, और ये उनका तरीका होता है काम करने का। ऐसे नहीं कि रेंडमली कोई भी कैंडल उठा दियो काम कर लिया, नहीं, प्रॉपर उसके पीछे का लॉजिक हो, आपके पास डाटा हो रीड करने के लिए हर एक चीज़। अभी एक ट्रेड हमने किया था, एक एग्जांपल जैसे बाटा, हाँ चलो बाटा इंडिया हो गया। अब बाटा इंडिया को पढ़ो, चलिए बाटा इंडिया में अभी इसके बाद में एक एग्जांपल हम आपको और दिखाएंगे, एक्साइड इंडस्ट्रीज का, वो और भी अच्छा है। हाई, हाई के बाद में लो लगा, हाई लो, ये होगा, मतलब एक हाई के बाद में ये लो लगा, फिर जिस कैंडल ने हाई लगाया उसका भी लो ब्रेक हुआ, इसके नीचे भी मार्केट गई ही नहीं, फिर प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। इससे क्या हुआ, मतलब ये हाई और हाई लो और हाई लो, इनसे क्या समझ में आया? हमें ये पता चलेगा कि प्राइस गिरा और लोअर टाइम फ्रेम पर हो सकता है कि ये करेक्शन हो, भले ही थोड़े से टाइम फ्रेम के लिए हो, लेकिन इसने अपने लो को प्रोटेक्ट करना शुरू किया। यहाँ पर भी अब पढ़ो, देखो रीडिंग्स अब बाद में मोटा मोटा तो ये समझ में आ गया ना कि प्राइस हमारा गिर रहा था, गिरते गिरते एक सपोर्ट पर आया। और अच्छे से आपको अगर समझना है ना तो आप यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो। एक बात याद रखो सभी लोग, अगर आपको किसी भी स्टॉक को सौ रुपये पर ट्रेड करना है, ऐसा नहीं होगा कि जैसा आपको सौ रुपये पर ट्रेड करना है तो जैसे प्राइस सौ पर आया, क्योंकि जैसा आपने बाई किया तो प्राइस ऊपर चला जाएगा, नहीं। जैसा आपको ये भी देखना पड़ेगा कि क्या पास्ट में हंड्रेड रुपीज़ पर आ जाने के बाद में प्राइस ने क्या किया था, गिरा तो ऊपर गया तो वो अलग बात है, हंड्रेड रुपीज़ पर आ जाने के बाद में क्या प्राइस के अंदर कोई भी सिग्निफिकेंट दिखा था आपको, मतलब प्राइस का सिग्निफिकेंट दिखा था। यहाँ पर प्राइस नीचे की तरफ आया, इसने स्विंग लगाया, अभी स्विंग के बाद से ही प्राइस ऊपर की तरफ क्यों गया, एक लो प्रोटेक्ट किया, वापस से प्राइस ऊपर की तरफ क्यों गया? ये प्राइस कौन सा है मेरा 1388, क्या ये इंपॉर्टेंट हो सकता है? पास्ट में जाओगे तो आपको समझ में आएगा हाँ ये तो है, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस, और आ जाओ, ओके यहाँ पर भी देखो अच्छा खासा सपोर्ट है, मतलब कि कुछ ना कुछ तो गेम चल रहा है इस एक जगह पर। ये सब क्या है? प्राइस का उसी जगह पर सपोर्ट, रेजिस्टेंस अगेन। क्या लगता है आपको यहाँ से क्या होने के चांसेस हैं? अगर गिरेगा तो फिर इसी जगह से नीचे की तरफ जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर आया और यहाँ से इसने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करना शुरू कर दिया, सपोर्ट को कर दिया प्रोटेक्ट। अब देखो हमें वो कैंडल भी समझ में आ रही है जिसने स्विंग लो क्रिएट किया, हम उसका हाई मार्क कर लेते हैं, ये लाइन हम डिलीट कर दें। एक चीज समझ में आ गई ना कि अप ट्रेंड में लग रहा है हम लोगों को, क्योंकि प्राइस अपने क्रूशियल लेवल पर है, इंपॉर्टेंट एरिया पर है। अब यहाँ पर एक रेजिस्टेंस पॉइंट मिल गया, साथ ही साथ इसके अंदर अब आप ऐड कर लो वॉल्यूम्स को। देखो अच्छा वॉल्यूम्स बाद में आते हैं, पहले प्राइस को समझो। एक हाई अगेन से एक लो पॉइंट लग गया। अब हमें करना है इसको बाई। बाई करने के सिम्टम्स क्या क्या हो सकते हैं पढ़ो। प्राइस ने एक रीड कैंडल, रेड कैंडल बनाई, वॉल्यूम्स को ऑन ही कर लेते हैं। ये देखिए डिक्रीजिंग लोज बने, डिविडेंड दिया, डिविडेंड के बाद में भी हो ज़्यादातर स्टॉक्स क्या करते हैं वो थोड़ा सा या तो साइड में हो जाए नहीं तो फिर नीचे की तरफ आ जाते हैं डिविडेंड देने के बाद में। लेकिन प्राइस क्योंकि एक सपोर्ट पर है, डिक्रीजिंग लोज फॉर्म हुए थे, अगले दिन ग्रीन कैंडल बनी, डिविडेंड देने के बावजूद भी ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई और फिर प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला गया।
है ना। कम वॉल्यूम के साथ में देखो इसने क्या किया, एक रिजेक्शन दिखाया, वापस से रेड कैंडल बनी, लेकिन इस रेड कैंडल ने अपनी स्विंग, स्विंग लो जिस कैंडल ने लगाया था, यानी स्विंग लो क्रिएट की हुई कैंडल के अंदर नहीं आ पाई, ये वहीं से इसने सपोर्ट ले लिया। यानी कि प्राइस अब अपने स्विंग हाई, जिस कैंडल ने स्विंग लो लगाया था उसके हाई पर है, सपोर्ट ले रही है। ओके, हमने इसका हाई मार्क कर लिया और हमने क्या किया, इस वाली कैंडल का अपने लो मार्क कर लिया। ये मार्क करने के जो सिम्टम्स हमें दिखाई पड़े वो यहाँ से दिखाई पड़े, इसे कैंडल्स, क्योंकि कैंडल एक सपोर्ट क्रिएट करके आ रही है ना ऊपर की तरफ। इस कैंडल ने एक लो लगाया, लो के बाद में देखो यहाँ तक हाई लगा और वापस से प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है। क्या हो सकता है, ये समझ में आ रही है ना ये सारी चीजें? मतलब ऊपर से एक स्विंग लगा लो, यहाँ पर देखो सीधे यहाँ से प्राइस सीधे ऊपर की तरफ पहुंच गया, वापस से प्राइस नीचे की तरफ आया। अब अगर इसको नीचे आना तो फिर ये नीचे आ जाए इस तरफ, लेकिन फिर ये ऊपर चला गया, स्विंग्स लग गए। अब जिस दिन हमारी ये वाली कैंडल बनी थी ना, ब्लैक वाली कैंडल, उसके अगले दिन देखो क्या हुआ, एक छोटी सी ग्रीन कैंडल, या कहें कि कोई भी कैंडल इसमें फॉर्म नहीं हुआ, कोई भी कलर नहीं है, छोटी सी कैंडल स्टार वाली कैंडल बनी, बिल्कुल महीन सी, लेकिन वॉल्यूम ज़्यादा हो गया, ये पता चल गया वॉल्यूम ज़्यादा हो गया। अच्छा, हम लोगों ने डाटा भी ओपन किया था सिक्योरिटी वाइज वाला, इसके अंदर क्या था बाटा इंडिया में कि जो 22 तारीख की डेट थी ना, यहाँ पर एक लाख पचहत्तर हज़ार वॉल्यूम्स आई थी, डिलीवरी वॉल्यूम्स 21 तारीख को। तो वो भी हमें समझ में आ गया कि पिछले दिन देखो जो वॉल्यूम्स हैं कितनी कम है, 99, 77 और अचानक से 175। ये अनयूजुअल सी है, ज़्यादा वॉल्यूम्स है, मतलब जो प्रीवियस है उनके कंपैरिजन में तो ये ज़्यादा है। मंथली वाइज में आओगे तो फिर तो आपको और भी ज़्यादा मिल जाएंगे, अच्छी अच्छी मिलेंगी। ये देखिए three lakh, three lakh sixty thousand, five lakh, लेकिन वीकली बेसिस पर ये ज़्यादा थी। तो हमें ये समझ में आ गया कि प्राइस अपने सपोर्ट पर है, इसके अंदर डिलीवरीज भी उठ रही हैं, मतलब कि प्राइस के अपसाइड जाने के चांसेस हैं। टेक्निकली भी हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा अप ट्रेंड में है, प्राइस हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है, हाई लगा रहा है। फिर से देखो इसने एक ब्लैक कैंडल क्रिएट की, ब्लैक कैंडल क्रिएट की, ब्लैक कैंडल सबसे अच्छा सपोर्ट होता है। एक ब्लैक इसने क्रिएट की, उसी के अंदर देखो डिलीवरी वॉल्यूम्स भी उठ रहे हैं और वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी हो रहे हैं। अगले दिन अपसाइड की तरफ आप करो ट्रेड। ये कैंडल नहीं बनी समझ लो, हमें नहीं पता है क्या होना है क्या नहीं होना, लेकिन फिर हमने इसको ट्रेड किया, हालांकि साइडवे रहा। एनालिसिस के अकॉर्डिंग इसको अपसाइड की तरफ जाना है, ये समझ में आया।
अभी थोड़ी थोड़ी करके चीज़ें समझ में आ रही है ना, मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं है कि हमने कोई क्रॉस ओवर करा दिया, कोई रेड कलर की लकीर बन गई तो हमने सेल कर दिया, ग्रीन बन गई तो हमने बाई कर दिया, ऐसा नहीं है। रीडिंग करनी है खुद से, लॉजिक्स लगाओ, समझो। जो कैंडल आपका स्विंग लो क्रिएट कर रही है, प्राइस उसके नीचे कोई सपोर्ट ब्रेक क्यों नहीं कर पा रहा है? जैसे ही प्राइस ने स्विंग लो लगाया, वहां से फिर प्राइस हमारा ये अप ट्रेंड में क्यों हमें दिख रहा है? प्राइस अपने लो को लगातार प्रोटेक्ट कर रहा है, ये ये ये, और हाई को ब्रेक कर रहा है, ये वाला भी ब्रेक हुआ, ये वाला भी ब्रेक हुआ, ये वाला। बारी किसकी है? अब इसी वाली कैंडल की तो है ना। आप देख लेना, जिस दिन ये पिन बार उन्नीस अगस्त वाली ऊपर की तरफ गई, एक या डेढ़ परसेंट या दो परसेंट का मूव आएगा। बाटा इंडिया इंडिया के अंदर बहुत बड़ा मूव एक्सपेक्ट नहीं रहता है, छोटा छोटा मूव करता है ये, फिर भी ये डेढ़ दो परसेंट मूव कर जाएगा जिस दिन ये पिन बार गई। स्टॉक उठाओ और कुछ इस तरह से रीड करने की कोशिश करो उसको, उनके लेवल्स को ड्रॉ करो। आपको देखो कंडीशन हर स्टॉक के अंदर दूसरी दूसरी मिलेंगी, आप कोई भी स्टॉक उठा लो उसके अंदर कंडीशन दूसरी मिलेंगी, लेकिन वे ऑफ रीडिंग सेम ही रहेगा। अच्छा, कुछ में होगा कि आपको समझ में नहीं, बहुत हेक्टिक हो रहा है, क्या करें समझ में नहीं आ रहा, छोड़ दो उसको, जबरदस्ती थोड़ी ना लगना है। बहुत स्टॉक है, दो सौ तो स्टॉक आपको फ्यूचर्स उसमें मिल जाएंगे एफ एन ओ के अंदर। एफ एन ओ के अंदर आप निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक स्क्वाड को तो पचास हो गए, ढाई सौ स्टॉक हो गए एफ एन ओ के मिला के, तो ढाई सौ स्टॉक है, का एक के पीछे आप हाथ धो के पड़े हुए हो? जो समझ में आ रहा है ठीक, नहीं समझ में आ रहा उसको छोड़ दो, उसके भी दिन आएंगे, उसको भी ट्रेड करेंगे। जरूरी नहीं जिस दिन समझ में नहीं आ रहा है हमें उसी दिन ट्रेड करना है। सबसे पहले आसान काम है, देखिए हम एक और दिखाते हैं आपको, ये ये और अच्छा लगेगा, ये समझ में आएगा। एक्साइड पाकिस्तान, एक्साइड इंडस्ट्रीज, ये सब हम डिलीट कर देते हैं। अब देखो क्या हो रहा है, पहले एक मोटा मोटा खाका तैयार कर लो, आपको देखने से क्या लग रहा है, क्या समझ पा रहे हो आप इसको देख के। कोई टेक्निकल चीज़ें हम जितनी भी बता रहे हैं आपको, या जो भी लगता है कि टेक्निकली वो आपकी मदद कर रही हैं, उसको छोड़ दो, हमें नहीं जाना उसके ऊपर। आप सिर्फ ये देखो कि देख के क्या लग रहा है, नेकेड आइज एनालिसिस आपकी क्या बोल रही है आपसे। एक मोटी मोटी पिक्चर क्लियर होनी चाहिए। जैसे आपको पता है ना, कोई भी एक फेस अगर आप किसी से कहो क्रिएट करने के लिए, तो फेस अगर बनाना होता है तो शुरुआत में ऐसा होता है कि वो एक ऐसे गोल सा आकार खींच देगा और फिर ये और ये, ये नॉर्मल होता है। आपको कोई फेस अगर क्रिएट करना है तो फिर वो एक खाका कुछ इस तरह का तैयार होता है, फिर वो आंखें बन जाती हैं इस तरह से करते हुए, यहाँ पर मालूम हो जाएगा कि हाँ चलो वो चेहरे जैसा कुछ फील आने लगता है इस जगह। लेकिन एक मोटा मोटा एक समझ में आ जाता है। आप डायरेक्ट पेंसिल उठा करके स्केच नहीं बना सकते अगर शुरुआती स्टेज में हो आप।
तो देखो मोटा मोटा खाका तैयार कर लो, है ना। अब इसके अंदर अपनी टेक्निकल एनालिसिस को ऐड करते जाओ। ये धीरे धीरे काम करने में मज़ा आने लगता है फिर धीरे धीरे। एक कहीं एक ही स्विंग लगा, एक लो क्रिएट हुआ, ये वाला लो है। अगेन देखो एक स्विंग हाई लगा, लो लग गया, फिर से देखो स्विंग हाई लगा। प्राइस तो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है यहाँ पर, और ये ऊपर की तरफ बढ़ रहा है, मतलब नीचे की तरफ आ जाने के बाद में अपसाइड की तरफ आ रहा है। अब जो काम अभी हमने पिछले स्टॉक में किया था, यहाँ पर देखो स्विंग है, ये वाला स्विंग है, मार्क कर लिया। अब देखो पास्ट में यहाँ पर क्या हुआ है, आप यकीन मानो डेली टाइम फ्रेम पर आप जो भी लेवल ड्रॉ करोगे ना, जो स्विंग वगैरह ड्रॉ करोगे, वो क्रूशियल ही होते हैं, मतलब ऐसे वैसे लेवल ड्रॉ ही नहीं होते। प्राइस अगर कहीं पर आकर के चार दिन पाँच दिन छः दिन रुक गया ना, तो ये समझ लो कि पास्ट में भी वहीं पर वो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि वो रुकता है। जैसे कि यहाँ पर है रेजिस्टेंस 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 रेजिस्टेंस, ये तो उस दिन रिजल्ट आया था तो प्राइस नीचे की तरफ आ गया, अदरवाइज फिर से देखो ऊपर की तरफ, और फिर वहीं पर आकर के रुका हुआ है। क्या हो रहा है इसके अंदर? यहाँ पर देखो जैसे हमने एक स्विंग लो मार्क किया, वैसे आप एक काम कर लो, अगर ये हाई लग रहा है आपको, ये वाला हाई, तो आप हाई मार्क कर लो, ये वाला एक स्विंग हाई मार्क कर लो। देखो यहाँ से क्या हुआ है, एक हमने स्विंग लो मार्क कर लिया और हाई मार्क कर लिया। अभी स्विंग के पास है क्या, प्राइस नीचे की तरफ आया, रेजिस्ट होकर के अपसाइड की तरफ गया, तो अभी ये अपने रेजिस्टेंस के पास में है। प्रीवियस एनालिसिस को इसके अंदर आप ऐड करो, क्योंकि प्रीवियस एनालिसिस में हमने क्या कहा कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है लगातार, सो सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है लगातार ऐसे, और वो अपने हाई को कर रहा है ब्रेक, हाई को कर रहा है ब्रेक, हाई को कर रहा है ब्रेक। यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि प्राइस अपने हाई को ब्रेक करते करते बिल्कुल अपने रेजिस्टेंस के पास पहुंच। करीब तीसरी बार ये शब्द हम यूज करने जा रहे हैं। महीन सी चीज है बहुत। आप ये मान के चलो कि जितने पार्ट्स में हो सके उतने पार्ट्स में अपने चार्ट को डिवाइड कर दो, जितना हो सके गहराई से उसको समझो। सर दर्द होने लगे, चक्कर आने लगे, बंद कर दो थोड़ी देर के लिए, गहराई से समझो उसको, पढ़ो एक एक कैंडल। जब तक जिस भी स्टॉक को आपको ट्रेड करना है उसकी एक एक कैंडल आपको समझ में ना जाए तब तक ट्रेड मत करो। प्रीवियस कैंडल में हमने क्या कहा कि प्राइस अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है और वो अपसाइड की तरफ भाग रहा है, तो, तो प्रॉपर हमें अपट्रेंड में देखा। यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर भी सेम काम ही हो रहा है, प्राइस अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर रहा है ये, लेकिन ऐसा करते करते प्राइस एक रेजिस्टेंस तक पहुंच गया इस एक जगह पर, जहां से पिछली बार भी मार्केट नीचे की तरफ आई थी, इस तरह से करते हुए, याद है ना। यहाँ देखिए यहीं से प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरा था, यहाँ पर आया, फिर से देखो नीचे की तरफ गिर गया, नीचे की तरफ गिर गया, और अब ये बन गया हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट। इसके पास में जाते ही प्राइस ने क्या कुछ अपने फुटप्रिंट्स छोड़े, क्या हुआ इस दिन? तो हम देख रहे हैं कि प्राइस जैसे ही रेजिस्टेंस पर गया ना, यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स कम हो गए, इसके अंदर वॉल्यूम्स कम, वॉल्यूम्स कम हुए। कोई बात नहीं, हो सकता है वॉल्यूम्स कम हो लेकिन प्राइस ऊपर भाग जाए। अब ऊपर भाग जाए तो भाग जाए, फिर हम ट्रेड नहीं करेंगे। लेकिन अपना व्यू क्या कहता है कि प्राइस रेजिस्टेंस पर है, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। यहाँ से तो हम इसने दिखा दे कि ये अप ट्रेंड में हमें एक दिख रहा है, लेकिन प्राइस फिर से अपने क्रूशियल पॉइंट, अपने एक रेजिस्टेंस पॉइंट तक पहुंच गया। अब अगर इसे अप ट्रेंड को कंटिन्यू करना है तो फिर प्राइस यहीं से फिर ये ऊपर की तरफ चला जाए, वरना जैसे पिछली बार हुआ है कि प्राइस अपने रेजिस्टेंस से नीचे की तरफ आया, वैसे अगर इस दिन भी नीचे की तरफ गिरता है तो मूव तो अच्छा मिल सकता है हम लोगों को। ठीक है, एक बात तो क्लियर हो गई कि प्राइस रेजिस्टेंस पर है, डिक्रीजिंग लोज फॉर्म हो रहे हैं, अगले दिन रेड कैंडल के फॉर्म, रेड कैंडल के फॉर्म होने के चांसेस ज़्यादा हैं, प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है। ओके, अब यहाँ पर कैंडल्स की अपनी क्या कहानी बन रही है, फिर से स्विंग हाई और स्विंग लो के लेसन पर आ जाओ, जो भी हमने आपको बताया। जो भी कैंडल आप स्विंग हाई और स्विंग लो मार्क करोगे उसकी अपनी इंपॉर्टेंस होती है, वो यूं ही नहीं बन जाती। तो यहाँ पर भी क्या हुआ कि जो स्विंग हाई जिस कैंडल ने लगाया, ये भी कैंडल हमारे एक सपोर्ट की तरह काम करती है। हो सकता है, देखो प्राइस एक रेजिस्टेंस पर है, नो डाउट ये एक रेजिस्टेंस पर है और रेजिस्टेंस से ही नीचे की तरफ है क्योंकि ये सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस में भी चांस है, मे बी चांस है कि प्राइस इसी जगह पर आए और आकर के सीधे यहीं से सपोर्ट लेकर के ऊपर की तरफ चली जाए। बस हो गया ना, हो गया स्टॉप लॉस हिट। यही रिस्क लेकर के काम किया। अगर इसको ऊपर की तरफ जाना तो फिर प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आएगा, यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाएगा, स्टॉप लॉस हिट होगा, हो जाएगा। अगर नहीं हुआ तो क्या हो सकता है, प्राइस अगर गलती से भी इस वाली रेंज के अंदर आया ना तो ये और भी ज्यादा गिर जाएगा नीचे की तरफ। आपको पता है एक्साइड इंडस्ट्रीज के अंदर हमने टारगेट लगाया ही नहीं था, ये लास्ट हमको ब्रोकर ने निकाला बाहर, ओपन था, क्योंकि मालूम है प्राइस इस एक कैंडल की अगर रेंज के अंदर कोई भी इसने सपोर्ट ब्रेक कर दिया तो वापस से प्राइस लोअर टाइम फ्रेम पर इतने स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस को ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो उस दिन के लिए कैंडल की जो क्लोजिंग है वो इस कैंडल की रेंज के अंदर ही होनी थी, ऐसा हम मान के चल रहे थे। हुआ भी भाई। अब जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखो तो आपकी बहुत अच्छे से समझ में आएगा, Candle By candle रीडिंग चल रही है ये वॉल्यूम के साथ में। देखो वॉल्यूम्स कितना अच्छा रोल प्ले करती है, डिलीवरी वॉल्यूम का रोल अलग, टोटल ट्रेडेड क्वांटिटीज और नॉर्मल वॉल्यूम्स का रोल अपना अलग, अब अगर यहाँ पर ये डिक्रीजिंग लोज फॉर्म नहीं हुए तो जैसे डिक्रीजिंग लोज मालूम है ना आप लोगों को क्या होता है, मतलब सेम कलर की कैंडल होती है। इसको देखिए, बहुत सिंपल, बहुत सिंपल सी चीज़ है। सेम कलर की कैंडल होंगी आपकी, आपने ड्रॉ कर ली इस तरह से। ये मान लो ब्लैक, अगले दिन भी ब्लैक कैंडल, लेकिन अगले दिन जो सेकंड नंबर की कैंडल बनी वो प्रीवियस कैंडल से छोटी है। तो अब हम लोग क्या करते हैं ना, थर्ड डे अगर ब्लैक कैंडल बन रही तो फिर अगले दिन हम लोग बाई साइड की तरफ ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, मतलब बाई करते हैं। और इसके जस्ट अपोजिट अगर ग्रीन कलर की कैंडल या पॉजिटिव कैंडल बन रही है, दूसरे दिन फिर से पॉजिटिव कलर की कैंडल बनी लेकिन वॉल्यूम्स कम है, तो थर्ड डे शॉर्ट। जैसे यहाँ पर हुआ, सेम कलर की कैंडल बनी, अगले दिन शॉर्ट। यहाँ पर क्या हुआ, सेम कलर की कैंडल बनी, अगले दिन बाई। यहाँ पर क्या हुआ, सेम कलर की कैंडल बनी, अगले दिन बाई। इस तरह से ये सर्कल पूरा चलता है। अब ये नहीं है कि कहीं पर भी आपने डिक्रीजिंग लोज देख ली, डिक्रीजिंग लोज देख ली, अगले दिन बाई कर लो, नहीं। बाई करने के लिए एक सही पॉइंट ऑफ एक्शंस भी तो होने चाहिए। जैसे कि इस जगह पर है, यहाँ पर देखो बन रहे हैं हमारे लिए, तो प्राइस बिल्कुल रेजिस्टेंस पर भी है। हमने वॉल्यूम्स को ऐड किया, अगले दिन का ट्रेंड आइडेंटिफाई किया, एक एक करके कैंडल को पकड़ा, समझ में आया, उनको रीड किया। रीड करने से भी समझ में आया कि हाँ अगर मौका मिला तो चांसेस बन सकते हैं ट्रेड करने के। ऊपर की तरफ अगर निकला ये तो फिर तो मूव आ जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा तो हो सकता है मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाए। अब यहाँ पर देखो दो पॉइंट्स हो गए, अगले दिन की पिक्चर साफ है ना, करेंगे हम शॉर्ट ही, बाई नहीं करना, होगा अभी तो हो जाए, हमें नहीं करना है बाई। अब आप आ जाओ फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, देखो फाइव मिनट पर हुआ क्या था, प्राइस एक रेजिस्टेंस पर, ये सही मार्किंग हम डिलीट कर देना, याद रखिएगा इनको। प्राइस एक रेजिस्टेंस पर, अब लोअर टाइम फ्रेम यहाँ पर कैसे इंपैक्ट डालता है कि जैसे ये बन रहा है मेरा स्विंग, ये लीजिए, इससे एक जगह पर क्या हो रहा है, एकदम आपने सीधी लाइन ड्रॉ कर दी और इस लाइन के पास में हमें ये दिख रहा है, ये समझ में आ रहा है कि प्राइस इस एक जगह से again and again down side की तरफ गिर रहा है, नीचे की तरफ, यहीं से सपोर्ट भी ले रहा है इस तरह से, है ना। एक तो वैसे ही हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर सब कुछ करके आए अपना काम, और यहाँ पर क्या हो रहा है उल्टा लोअर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा है। अब ऊपर जाना तो चला जाए, लेकिन जिस दिन हमें ट्रेड करना उस दिन इसके हरकतें क्या थी एक्साइड इंडस्ट्रीज की, कि प्राइस प्रीवियस डे के सपोर्ट को ही कंटिन्यू करता है। यहाँ पर प्राइस ने क्या किया, मॉर्निंग में अपने इस सपोर्ट को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया। वॉल्यूम्स के भी यहाँ में ब्रेकआउट दिखे थे इस एक जगह पर, ये वाले भी और ये वाले भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट। यहाँ देखो एक रेड कैंडल फॉर्म हुई, वॉल्यूम्स कम हो गई, प्राइस देखो सीधे ऊपर की तरफ चला गया। अब मेरी इंपॉर्टेंट कैंडल कौन सी बन गई, ये वाली कैंडल। इसने इस, इस वाली कैंडल ने ही तो स्विंग क्रिएट किया ना, और ये हाई। अब प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो फिर ये चला जाए, हमें तो शॉर्ट करना है।
एक पैटर्न होता है हिकाके। हिकाके का यूज तब करते हैं हम लोग जब हमें ट्रेंड आइडेंटिफाई होता है। हिकाके इन द सेंस, ये आपको इंटरनेट पर भी मिल जाएगा। हिकाके में जैसे कि ये मदर कैंडल है, मदर कैंडल का यूज होता है उसके अंदर, सेम कॉन्सेप्ट, ये मदर कैंडल बन रही है। हमें मालूम है कि हमें एक्साइड इंडस्ट्रीज को एक्स वाई जेड किसी भी स्टॉक को शॉर्ट करना है या बाई करना है। अब हम देख रहे हैं कि मदर कैंडल है, अब अगर शॉर्ट करना है तो हम क्या करेंगे, फिर तो हमें देखना है कि मदर कैंडल का यूज फिर जो शॉर्ट करना है तो फिर वो नीचे की तरफ ब्रेक होगी तभी हम शॉर्ट करेंगे। ऐसा तो नहीं प्राइस ऊपर जाएगा और हम शॉर्ट कर देंगे, ऊपर की तरफ जाए तो चला जाए, हमें करना है शॉर्ट। अब इसके अंदर देखो वॉल्यूम्स ब्रेक हो रही हैं लगातार इस तरह से करते करते, और इसने क्या किया ना कि अप साइड की तरफ हमें ब्रेकआउट दिखा दिया, ऊपर की तरफ लो हो गया काम। हम पर बैठे हैं शॉर्ट करने के लिए, ब्रेकआउट ऊपर की तरफ दिखा रहा है, अब ऊपर की तरफ दिखा रहा है तो फिर ये दिखा दे चला जाए, हम क्या करें उसमें। लेकिन जैसे ही ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखा ना वैसे फिर ये रेंज के अंदर आ गया। चलो थोड़ी सी और तसल्ली मिली कि नीचे की तरफ आया। असल में यहाँ पर क्या हुआ ना, ये हुआ ट्रैप, मेरे अकॉर्डिंग ट्रैप हुआ ये, क्योंकि हमें शॉर्ट करना है, मेरे लेवल पर भी है, हमें डाउन साइड के कंफर्मेशन के लिए हम जस्ट वेट कर रहे थे, हमें शॉर्ट करना है। मतलब कि अभी जो शुरुआत में तो बात हमने आपसे कही कि इमेजिन करो कौन सा प्राइस एक्शन आपको ट्रेड करना है, इमेजिन करो क्या देखना चाह रहे हो। हम देखना चाहते हैं कि एक्साइड इंडस्ट्रीज के अंदर कोई भी स्ट्रांगनेस हमें नहीं दिखनी है, हमें वीकनेस दिखनी चाहिए। तो अचानक से देखो इसने स्ट्रांगनेस देखा है, वापस से प्राइस रेंज के अंदर आ गया और इसने कर दिया ब्रेकआउट। हम क्या कह सकते हैं, this is called trap. Trap in my sense. Trap कुछ ऐसा नहीं है, हो सकता है हम इसको ट्रैप समझ रहे हैं, प्राइस ऊपर की तरफ गया, इसने नीचे ब्रेकआउट दिखाया, वापस ऊपर की तरफ चला जाए। अब क्या हुआ, अब तो ये आप, इसने आपको ट्रैप कर लिया। बहुत आए थे कहने वाले कि हमने ट्रैप को समझ लिया, पढ़ लिया, नहीं, कोई नहीं समझ सकता। हो सकता है आपके लिए आपके कंफर्मेशन हो, मेरे लिए वो ट्रैप हो, ये देखना जरूरी है। अभी यही एक्साइड इंडस्ट्रीज को अगर हमें बाई करना होता और इसने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा दिया होता तो हम बाई कर लेते इसको। और क्योंकि आपको मालूम है कि आपको एक्साइड को शॉर्ट करना है तो आपके लिए ये ट्रैप होगा, क्योंकि हमने यहाँ पर अपना बाई ऑर्डर एग्जीक्यूट किया, मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ, आपका यहाँ पर एंट्री हो गई। कभी भी इस दिशा में मत बढ़ना कि प्राइस के तो ब्रेकआउट है क्या है क्या नहीं है, नहीं। हो सकता है जिस स्टॉक को हम बाई करना चाह रहे हो उसे आप शॉर्ट करना चाह रहे हो, हमने किया बाई लेकिन उसको जाना नीचे तो नीचे चला जाएगा, हम वहां पर ट्रैप हो गए। दिन की बात होती, सबके दिन आते। अब हमें एक साइड को शॉर्ट करना है, प्राइस ने ऊपर की तरफ में ब्रेकआउट दिखाया, वापस से नीचे की तरफ आ गया।
This is called Hikkake pattern. हमें मालूम है शॉर्ट करना है, एक मदर कैंडल भी फॉर्म हुई, वॉल्यूम्स भी लगातार आए थे, प्राइस ऊपर की तरफ गया, अगर इस ऊपर की तरफ जाना हो तो फिर वो चला जाता है, लेकिन वापस से प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आ गया। ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग होता है, है ना। इतनी सी चीज़ हो गई। अब देखो एक्साइड के अंदर सेम काम हुआ, लगातार हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, लेकिन प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया ऊपर की तरफ। जो कैंडल ब्रेकआउट दिखाएगी उस कैंडल के नीचे भी आप शॉर्ट मार सकते हो। थोड़ा सा रिस्की रहता है कि इस कैंडल का ब्रेकआउट होगा या नहीं होगा, हो सकता है यहीं पर प्राइस ऐसे ऐसे ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ चले जाए, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि प्राइस इस कैंडल के लो के नीचे शॉर्ट हो जाता है, गिर जाता है नीचे। वो हिकाके के अंदर जो कैंडल अपसाइड की तरफ जाएगी, अपसाइड की तरफ जो कैंडल ब्रेकआउट दिखाती है, प्राइस अगर उस कैंडल की रेंज के नीचे वॉल्यूम के साथ में ब्रेकआउट दिखा दे तो आप यहाँ पर भी अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो और यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दो आप, इससे स्टॉप लॉस कम हो जाता है, थोड़ा सा रिस्की रहता है, स्टॉप लॉस कम हो जाएगा। सेम काम हमने यहाँ पर किया कि जैसे ही प्राइस नीचे की तरफ आया, ये वाली जो कैंडल्स थी हमारी, हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और ये स्टॉप लॉस था इस जस्ट इस वाली कैंडल, ये वाली जो कैंडल है इसके आसपास अपना स्टॉप लॉस रख दिया था। तो ये तो लोअर टाइम फ्रेम की एनालिसिस थी सारी की सारी। मतलब अब इसको कैसे हम लोग समअप कर सकते हैं? कोई भी स्टॉक जब आप कोशिश करो रीड करने की, ट्रेड तो छोड़ दो अभी, कोई भी स्टॉक जब कोशिश करो आप रीड करने की, जैसे ये एप्पल है, एप्पल को छोड़ दो अभी, आरती इंडस्ट्रीज है, कोई अच्छा लेते हैं, अडानी पोर्ट हो गया, Ambuja, Ambuja, L I C, L I C ले लो आप, वॉल्यूम्स एल आई सी की आजकल बहुत कम हो गई है। अब ये सब है ना, देखो कि ये आपस में कैसे जुड़ी हुई है, मिटा दो आप इसको, सारी लाइन्स हमने रिमूव कर दी, आपस में देखो ये जुड़ी हुई है, सब इंटरलिंक है एक दूसरे से। हमें उन कनेक्शंस को पहचानना है। एक होता है बिलीव, बिलीव करना पड़ता है और आपको ये तय करना पड़ेगा आप क्या बिलीव करते हो। जब आप जब ये मान लो कि नहीं ये कैंडल्स कनेक्ट वनेक्ट नहीं होती, सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर आओ, जिधर नौ पंद्रह का ब्रेकआउट हो ट्रेड मार दो, अगर ये मानते तो फिर यही मानो, बिलीव लेकर के चलना पड़ेगा। जिधर 945 का ब्रेकआउट होगा उधर ट्रेड कर देंगे, हमें नहीं चाहिए डेली टाइम फ्रेम, कुछ नहीं चाहिए, ये सब ड्रामा हम हमसे नहीं होता है, कुछ होता ही नहीं, हम करते कुछ है होता कुछ है। तो ये मानो, फिर ये कभी हिलना नहीं चाहिए। अभी तो आप करोगे डेली टाइम फ्रेम कुछ नहीं होता, लेकिन थोड़ी दिन के बाद फिर आप भी डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग स्टार्ट आपने कर दी। दो महीने, तीन महीने, छः महीने, एक साल सर्च करो क्या हो, मतलब किस चीज़ को, किस प्राइस एक्शन को आप ट्रेड करना चाह रहे हो, एक बार वो तय करो तो फिर वो भी वो स्टिल हो जाना चाहिए अपनी जगह पर, बिल्कुल आप उसको छोड़ोगे नहीं, वो हिलना नहीं चाहिए कभी, वो बिलीव रहता है आपका। हमारा बिलीव है, हमारा अपना बिलीव है कि हम डेली टाइम फ्रेम पर रीडिंग करेंगे, हमें ऑप्शन ट्रेड नहीं करना है, वहाँ कुछ नहीं होता।
हम डेली टाइम फ्रेम पर अपने लेवल्स निकाल लेंगे, हमारे पॉइंट ऑफ एक्शंस होते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर हम जाएंगे, अपने एंट्री के कंफर्मेशंस लेंगे with the help of trend identification, volume के साथ अपनी एंट्री के कंफर्मेशंस लेकर के ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। एसएल जाना होगा चला जाएगा, ट्रेड टारगेट मिला होगा मिल जाएगा। ये मेरा अपना बिलीव है, ये कोई हिला नहीं सकता। Moral of the story, believe रखो। आज ये तो कल वो, तो परसों वो, तो इसके बाद में फिर वो, फिर आप पहुंच गए दुबई, फिर आप सबके साथ बैठ करके और गुरुजी और ये सब वो सब कुछ कर रहे हो, नहीं। फिर आप फॉरेक्स करने लगे, फिर आप क्रिप्टो करने लगे, ये सब नहीं। बिलीव रखो, जो काम आपको करना है ना, फिर बिलीव रखो उसके ऊपर, जिस मेथड से कर। अब जो क्वेश्चन आंसर आपके हैं वो सब लोग एक एक करके क्लियर कर लीजिए, जो भी क्वेश्चन है। रुद्र साहब कहिए।
Sir good evening.
Good evening.
Sir जो आपने कल एक्साइड इंडस्ट्रीज में ट्रेड दिया था सर, उसके ऊपर एक छोटा डाउट था।
हाँ,
आपने स्टॉक सिलेक्शन कैसे किया और पॉइंट ऑफ एक्शन कौन से यूज किए?
Unable to establish secure connection to Zoom. Exide बताया तो था आपको भी, एक्साइड इंडस्ट्रीज ये एरिया था अपना, ये वाला, और लास्ट ट्रेडिंग सेशन का डे हाई। बाकी फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब आप आ जाओगे तो आपको यहाँ पर भी कुछ सपोर्ट्स दिखेंगे। ये तो रेजिस्टेंस पॉइंट्स हो गए, ये लेवल्स थे अपने, मतलब इसके नीचे हमें शॉर्ट करना है इसको। ये डेली टाइम फ्रेम का एरिया हो गया और ये लोअर टाइम फ्रेम के सपोर्ट पॉइंट्स हो गए। डिक्रीजिंग लोज बना है, शॉर्ट करना है बस। बाकी डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग जैसी थी वो हमने बताई आपको अभी। रुद्र साहब माइक आपका म्यूट हो गया।
या सर, ये मगर जो आपने स्टॉक सिलेक्शन किया ये Falling Rose के हिसाब से किया सर आपने?
हाँ हाँ, डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग वे से किया था।
या डिक्रीजिंग रोज।
हाँ,
और मुझे भी, मैंने भी पॉइंट ऑफ एक्शन बनाए सर, लेकिन मैंने आवरली टाइम फ्रेम से बनाए तो ऑलमोस्ट मैचिंग हो रहे थे आपके, तो मेरा वो डाउट था सर।
अच्छा, क्या क्या हो रहा था, मिसमैच हो रहे थे?
थोड़ा बहुत मिसमैच हो रहे थे। मैंने आवरली टाइम फ्रेम से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ किया, पॉइंट ऑफ एक्शन।
नहीं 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 नहीं, वो कोई बात नहीं, लेवल कभी सेम नहीं होंगे अपने, उतना थोड़ा बहुत मिसमैच होगा, बिल्कुल होगा हंड्रेड परसेंट, और ये होना चाहिए।
के हम्म।
सेम नहीं।
जैसे एक और था सर, जैसे डिक्रीजिंग लोस बनते हैं कभी कभी सर, जैसे आपने बोला बोला है, जैसे दो ग्रीन डिक्रीजिंग लो बनता है तो थर्ड डे हमें शॉर्ट में जाना चाहिए।
हाँ हम्म, हाँ हाँ
That's a probability sir. How to predict that probability? Sometime it happens like third day also green candle, green volume form, fourth day also green volume form.
हम्म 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 हम्म। इसको इस हाँ, इसको एक एग्जांपल से देखिए।
उसको कैसा प्रिडिक्ट करना चाहिए?
जैसे एक साइड के अंदर हमें शॉर्ट करना है, चांसेस है ना इसके अंदर बाई हो सकता है, मतलब एक्साइड के अंदर भी थोड़ा सा शांत जगह पे आइए आप।
ना चांसेस। Okay sir.
रुद्र साहब माइक म्यूट मत कीजिए, थोड़ा सा शांत जगह पर आइए आप।
Yes sir, yes sir.
हाँ देखिए, जिस दिन हमने एक्साइड को ट्रेड किया, प्रोबेबिलिटीज थी ना कि यहाँ तेईस अगस्त को ग्रीन कैंडल बन सकती थी।
या
क्या होता, मतलब दो कंडीशन होती, या तो ये ऊपर की तरफ चला जाता यहीं से बिना एंट्री की कंफर्मेशन दी अपसाइड की तरफ चला जाता, हम ट्रेड करते इसको, बताइए।
ओके। हाँ।
मतलब प्राइस अभी अपने लेवल पर तो है, लेकिन इसने कोई कंफर्मेशन नहीं दी हमको एंट्री के। जैसे कि लोअर टाइम फ्रेम पर हम आपको बता रहे हैं कि प्राइस ने पिछले दो दिन से उसी एक जगह पर अपना सपोर्ट क्रिएट किया था, यहाँ से जब तक ये सपोर्ट नहीं टूटता तब तक तो हम बाई नहीं करते। हो सकता है कि प्राइस सपोर्ट ब्रेक किए बगैर ऊपर की तरफ चला जाता, चला जाता तो फिर कोई बात नहीं, हम नहीं शॉर्ट करते उसको, तो छूट जाता है। दूसरा क्या होता है, मे बी चांस है कि प्राइस हमको हमारे एंट्री की कंफर्मेशन तो दे, लेकिन एंट्री के जैसे ही कंफर्मेशन मिली, मान लो जैसे कि ये रेड वाली कैंडल फॉर्म हुई अपनी, इसने नीचे की तरफ अपना ये मूव दिखाया। अब यहाँ पर जैसे ही कैंडल बनी, थोड़ा सा प्रॉफिट हमको दिखता और प्राइस वापस से अप साइड की तरफ घूम जाता,
हम्म।
यहाँ पे आया और यहाँ सीधे घूम जाता। उस कंडीशन में क्या होता, फिर तो स्टॉप लॉस हिट है ना,
Yes sir.
यही होता है। कहने का मतलब बिना एंट्री के कंफर्मेशन दिए हम ट्रेड नहीं करेंगे, अगर इसको ऊपर जाना है तो फिर ही चला जाएगा। अगर इसने हमको हमारी एंट्री की कंफर्मेशन दी तो उस कंडीशन में एक ही काम होगा, या तो फिर हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा, नहीं तो फिर टारगेट मिलेगा। मन में ये वहम मत रखिएगा कि डिक्रीजिंग लोज होगी तो सब कुछ अपने फेवर में ही जाएगा, नहीं, प्रोबेबिलिटीज का के अकॉर्डिंग यहाँ पर एक रेड कैंडल फॉर्म होनी चाहिए।
ओके।
हो ऐसा भी होता है कई बार कि प्राइस खुला और गिर गया, मतलब मार्केट ओपन हुई सीधे गिर गई, उसमें भी कोई ट्रेड नहीं मिलता, रेड कैंडल बनने के बावजूद भी ट्रेड नहीं मिलता।
होता है। होता है सर, कभी कभी एक दो कैंडल में मूव ऑलमोस्ट पूरा डे का one and half percent two percent चले जाता है, मैंने कई बार ऑब्जर्व किया।
हाँ, अब ये देखिए, हम आपको एक एग्जांपल देकर अभी याद आया हमको, शायद एस आर एफ ही था। एस आर एफ है, एस आर एफ को हमको ट्रेड करना था, कब ट्रेड करना था, इक्कीस तारीख, इसको बाईस तारीख को। एस आर एफ के अंदर क्या बना था, मतलब ये एक सपोर्ट पॉइंट्स थे, प्राइस को उसी जगह से एक सपोर्ट एरिया था। हमें ट्रेड कब करना था, बाईस तारीख को। बाईस को देखो ग्रीन कैंडल बनने के चांसेस थे ना, हमें बाई करना था इसको।
Yes,
अब आप आ जाओ लोअर टाइम फ्रेम पर, देखो क्या हुआ इसके अंदर, भाग्य ना एकदम सीधे,
yes, sir.
आप चाहो भी तो ट्रेड नहीं कर पाओगे।
हम्म,
इस तरह के प्राइस एक्शंस आएंगे अपने सामने, मतलब बननी है ग्रीन कैंडल, बनी भी है ग्रीन कैंडल, मूव भी अच्छा आया है, लेकिन ट्रेड नहीं कर पाएंगे हम लोग, एंट्री के कंफर्मेशंस नहीं है। और वैसे ही उस केस में भी होता है जो भी आपने पूछा था एक्साइड वाले में।
यस सर। हाँ जी।
ठीक है ना।
ठीक है तो कभी कभी ऐसा भी कर सकते हैं, जैसा sometime it happens like stock move to almost in one और two candle one and half two percent daily volatility, वहां से हम रिवर्स एंट्री ले सकते हैं शॉर्ट की,
हाँ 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 हाँ। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं करते।
because already it has moved two percent.
हाँ हाँ हाँ, ऐसा नहीं करते। हाँ। एक स्कैल्पिंग के लिए एक सिस्टम पहले हम यूज़ करते थे। मॉर्निंग में बड़ी कैंडल बन गई, मतलब मॉर्निंग में ही प्राइस ने इस तरह का मूव दिखा दिया। और कई बार होता है एक ही कैंडल बन गई हमारी दो या तीन परसेंट की।
या
इसमें होता है क्या है कि उस कैंडल का हमें हाई मार्क कर लेना होता है। मान लीजिए ये वाली जो अपनी कैंडल फॉर्म हुई है मॉर्निंग की, जो सबसे फर्स्ट वाली कैंडल थी, इसने दस रुपए का मूव दिखाया ऊपर की तरफ। तो हम क्या करते हैं ना, दस रुपए को दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, फाइव, पाँच रुपये नीचे का छोड़ दिया, ऊपर का हमने पकड़ लिया। अब जैसे नाइन फिफ्टीन की कैंडल के हाई पर हमें हमारी एंट्री के कंफर्मेशन मिले, हम ट्रेड अपना एग्जीक्यूट कर देते हैं और फिफ्टी परसेंट का टारगेट रखते हैं। फर्स्ट कैंडल जो बची अपनी, जितनी फर्स्ट कैंडल बनी थी उसकी फिफ्टी परसेंट वैल्यू हमारा टारगेट पॉइंट होता है।
हम्म।
ये स्कैल्पिंग होती है, जो काम आप करने को बोल रहे हो वो स्कैल्पिंग है, मतलब बहुत हाई रिस्की होता है, आप लॉन्ग टर्म के लिए उसको कंटिन्यू नहीं कर सकते।
Yeah, scalping is high precision trading.
हाँ हाँ, क्लियर है ना।
So even I tried to, yes, yes, I got your point. Even I tried to correlate uh, Exide industry with the uh, index Nifty.
हाँ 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 हाँ
Nifty almost flat था सर, ट्वेंटी थर्टी पॉइंट अप था, but it was a short position in Exide industry.
हाँ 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 हाँ
मैंने इसका सेक्टर भी चेक किया, इसका सेक्टर निफ्टी फाइव हंड्रेड में आता है,
हाँ हाँ,
वहां पर ये कोरिलेशन मैच नहीं हो रहा था।
कोई बात नहीं, बहुत बार मैच नहीं होता है, हमने तो उसको देखा भी नहीं था।
Okay. No, but you are experienced.
अब hmm,
You may like point out with the naked eye, but we can't point out.
ऐसा मत ऐसा मत सोचिए। हमने प- कहा है ये पहले ही, अगर आपको किसी स्टॉक को ट्रेड करना है तो डायरेक्ट उसको ट्रेड करो। आपको आपका SETUP मिल रहा है, ट्रेड कर दो।
Okay.
आप निफ्टी के चक्कर में पड़े रहोगे ना, तो ऐसा ही उल्टा भी होता है, निफ्टी मूव कर जाएगी, स्टॉक मूव नहीं करेगा।
फिर आप क्या सोचोगे कि निफ्टी इतना मूव कर गई, स्टॉक मूव नहीं किया। और कई बार ऐसा हो-
सर मगर आपने ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन भी कहा था, you need to identify the trend.
हम्म, हाँ,
अगर if you are going against the trend then stop loss is like mandatory, it will get hit.
ऐसा एक कंडीशन में होता है जिस, अ, जिसकी आप बात करो, जो वीडियो के अंदर जो हमने, अ, एप्लीकेशन के अंदर जो वीडियोस हमने शेयर किए हैं,
या एग्जैक्टली।
वो काम हम लोग करते हैं वीकली गेनर और वीकली लूजर में। बाकी कहीं पर भी उस ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के सिस्टम का यूज नहीं होता, सिर्फ वीकली गेनर और वीकली लूजर्स में। बाकी स्टॉक की एनालिसिस के लिए उतने मेथड्स मोर देन इनफ हैं, या उतनी techniques are more than enough जितनी हमने आपको बताई है। बाकी कुछ उसमें करने की जरूरत नहीं है।
Thank you sir.
Okay okay Rudra साहब, वेलकम। रजनीश जी माइक अनम्यूट कीजिए अपना। रजनीश जी कहिए, दीजिए वापस से अनम्यूट कीजिए माइक। बहुत स्लो, बहुत स्लो आवाज़ आ रही है आपकी।
सर आवाज आ रही है?
हाँ अभी क्लियर है।
सर अ, एक बार दोबारा एक्साइड इंडस्ट्री का चार्ट लगाएंगे?
हम्म,
सर उसमें मेरे को एक क्वेश्चन।
बताइए।
सर डेली टाइम फ्रेम पे एक्साइड इंडस्ट्री, सर आपने इसमें दो स्विंग लो मार्क की था, वो मेरे को समझ नहीं आया था। उसका जो नीचे एक स्विंग लो था उसका हाई तो मेरे ख्याल में ये जो स्विंग लो है आ, प्रो, ये आपकी है।
हम्म, मार्क करिएगा, मार्क करिएगा उसको। देखो ऊपर से कहीं से प्राइस हमारा नीचे की तरफ टूट के आया ना,
हाँ जी।
ये लगा एक,
सर ये इसका अपना हाई ब्रेक नहीं कर पाए, हाई कहाँ पे ब्रेक किया सर इसका?
ये हुआ तो देखिए यहाँ पर भी ब्रेक हुआ है, ये भी ब्रेक हुआ है, ये भी ब्रेक हुआ है।
मेरे को ये नहीं समझा।
क्लोज,
सर तो ये हम विक्स को मार्क करते हैं?
हाँ हमने ये नहीं कहा कि closing
हाँ जी।
break in the sense कि अगर विक भी ऊपर निकली तो ब्रेक हो गया, आप मार्क करो उसको।
ठीक है सर, मेरे को लगा कि ये विक्स को मार्क करेंगे नहीं करेंगे, मैं उसी कंफ्यूजन में था। ठीक है।
नहीं, विक को, विक को उसके से मत मार्क करिएगा, high to high low to low closing. तो प्रहलाद साहब माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
हाँ हेलो सर।
जी प्रहलाद,
और सर मुझे तो अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अ, मुझे कहना ये था कि जैसे अ, मेरा आप पढ़ाई कराइए तो मतलब सीक्वेंस से कराइए।
क्या समझ में नहीं आया आज?
हेलो। अ, इसमें सर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
आपको ग्रुप में आज कोई मैसेज मिला था?
हाँ सर मिला था। किस चीज़ पे पढ़ाई होनी है?
हमने उसमें कहा था, हाँ ये बेसिकली देखो अभी हमने आपको कोई डेली टाइम फ्रेम के फॉर्मेट्स नहीं बताए
जी।
और ना ही लोअर टाइम फ्रेम के फॉर्मेट्स बताए, विदाउट फॉर्मेट है ये। अभी क्लास खत्म हो जाने के बाद में और भी कुछ हम ग्रुप में मैसेज करेंगे आपके, उसके लिए घबराइए मत कि सीक्वेंस से नहीं है या कुछ नहीं है। सबसे पहला चैप्टर जो हमने आपको पढ़ाया है वो आवरली टाइम फ्रेम का था।
आवली टाइम फ्रेम के जितने भी चार्ट्स, क्योंकि आपके ज़्यादा चार्ट्स मेरे पास आए नहीं हैं, आवली के हाँ ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट्स हमें शेयर करो, और उसके बाद में फिर सेम कहानी होगी जो कि डेली टाइम फ्रेम की रीडिंग्स हमने बताई ना, तो स्टॉक को डे टाइम फ्रेम पर उठाओ और जैसे हमने तीन या चार एग्जांपल जो अभी हमने दिए हैं ना, उस तरह से प्राइस को रीड करने की कोशिश करो।
अच्छा। नहीं। हम्म।
और जहाँ पर भी डाउट, पूरी बात सुन लीजिए पहले, जहाँ पर भी डाउट लगे ना हमसे पूछ जरूर लेना।
ठीक है सर, एक और बात करनी सर। जी। जी।
मन में जैसे अभी आपने कहा ना कि हमको अभी, अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इस तरह के जब क्वेश्चंस उठे तो हमसे पूछ जरूर लेना।
ओके ओके सर।
मन में दबा करके मत बैठना कि हमको समझ में नहीं आ रहा अब क्या हो रहा है, तो कुछ भी चल रहा है, कहीं से भी हो रहा है, है ना, ये पूछ लेना, वो तुरंत क्लियर हो जाएगा।
हाँ सर।
नहीं पूछोगे तो दिक्कत है।
जी सर, जी सर।
हाँ।
एक और बात सर करनी थी, जो फर्स्ट सेशन जो आप इसमें कराए थे अभी इ- आज के क्लास का, उसमें थोड़ा मेरा इंटरनेट का इशू हो गया था तो मुझे क्लियर नहीं हो पाया, मैंने देखा ही नहीं।
हम्म। हम्म,
तो सर शेयर कर सकते हैं तो कर दीजिएगा।
वो दे दे, हाँ वो हम दे देंगे।
ठीक है सर।
ओके।
धन्यवाद।
ओके।
नमस्कार सर।
नमस्कार अशोक जी, नमस्कार, कहिए।
अ, सर एसबीआई लाइफ का चार्ट थोड़ा सा खोल दीजिए प्लीज सर।
हम्म,
अ, छह अगस्त की जो वनडे की कैंडल है सर, उसके अंदर बहुत सारे कैंडल्स बने थे और उसका ब्रेकआउट हो गया सर छह अगस्त से।
हम्म, ये वाले।
जी सर, जी सर।
हम्म हम्म,
तो जो आज पढ़ा है आपने उसके हिसाब से इसने इसका ब्रेकआउट करके ऊपर अभी थोड़ा सस्टेन किया है सर इसने, और डिक्रीजिंग लो वॉल्यूम बन रही है सर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
तो ये इस ऐसे पैटर्न में मिलने से ट्रेड करने के लिए सही है क्या सर?
बिल्कुल परफेक्ट है ये, नया लाइफ टाइम भाई।
वॉल्यूम के हिसाब से।
हम्म।
और ये जो पहला छह अगस्त की कैंडल है उसके साथ उसका सर मतलब ब्रेकआउट हो गया। अच्छा सर।
हाँ
तो तो क्या ये आपने जो अभी पढ़ा है उसके हिसाब से परफेक्ट है क्या सर, ये चार्ट बना है सर?
बिल्कुल बिल्कुल। अब इसको आप हाँ है यहाँ पर देखो, ये और अपने एक अ, कह सकते हैं कि लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ रहा है और ये निकल जाएगा, हमें लग रहा है ये चला जाएगा, इससे एक नया लाइफ टाइम हाई लगेगा।
जी सर। अच्छा सर।
हाँ, उसको और अच्छे से पढ़ना, जितना हो सके पढ़ो, मतलब कबाड़ा मत कर देना, थोड़ा सा लोकल लैंग्वेज में बोल रहे हैं, और बहुत अच्छा करने के चक्कर में खराब मत बुक कर देना उसको, जितना हो सके।
जी सर। नहीं नहीं सर, नहीं सर। जी। जी सर। जी।
आप कैंडल्स को पकड़ो।
जी सर।
देखो एक चीज़ हम आपको बताएं, सभी लोग सुनिएगा, किसी भी चार्ट को, किसी भी प्राइस को अगर अप साइड की तरफ जाना है तो वो हमेशा अपने सपोर्ट को, अगर उसे गिरना है तो सपोर्ट को ब्रेक करेगा, रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करेगा।
जी सर। जी।
अगर उसे ऊपर जाना है अप साइड की तरफ जाना है तो सपोर्ट को प्रोटेक्ट करके रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, नीचे की तरफ आना है तो रेजिस्टेंस प्रोटेक्ट करके सपोर्ट को ब्रेक करेगा। ये सिद्धांत है। किसी भी चार्ट रीडिंग में आपको ये दो लाइंस कभी भूलनी नहीं है। तो अगर प्राइस को नीचे की दिशा में आना है एस बी आई लाइफ, या इसको ऊपर की तरफ जाना है, मान लो जैसे एस बी आई के केस में क्या है ना, ऊपर भागा है, तो ये क्या कर रहा है, अपने सपोर्ट को ये प्रोटेक्ट कर रहा है और अपने हाइस को लगातार ब्रेक कर रहा है।
जी सर।
यहाँ पर देखो है ना, हाई ब्रेक हुए, फिर से देखो एक यहाँ पर एक स्विंग हाई लगा, ये ऊपर की तरफ ब्रेक हुआ।
जी।
अगेन देखो ये अपनी मास्टर मदर कैंडल थी, इसको अप साइड की तरफ ब्रेक किया। अब नया कौन सा स्विंग हाई है अपना, जो इसने खुद क्रिएट किया है,
जी।
अब इसके ऊपर ये ब्रेक, छोटी कैंडल हो चाहे बड़ा टाइम फ्रेम हो, सिंपल वे में आप ये मान के चलना, रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट को समझो और सपोर्ट को प्रोटेक्शन को समझो, सपोर्ट के ब्रेकआउट को समझो और रेजिस्टेंस के प्रोटेक्शन को समझो। सारा गेम इसी का है बस। कौन सी कैंडल ब्रेक हो रही है, किस कैंडल के अंदर प्राइस ज्यादा देर तक रुका हुआ है, कौन सी कैंडल ब्रेक हो रही है और प्राइस किस कैंडल के अंदर ज्यादा दिन तक रुका हुआ है, इसको समझो। छोटी छोटी बातें देखो, ये एक ना तो ये क्लास में समझ में आने वाला है और ना ही एक दिन में समझ में आने वाला है, ये एक प्रोसेस है,
जी सर।
धीरे धीरे करके समझ आए, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट क्लियर है, ये आ जरूर जाएगा, थोड़ा सा अभ्यास करोगे ना ये हो जाएगा।
जी सर। सर और एक चार्ट है कोल इंडिया का, जस्ट अभी बना है तीन दिन में, कोल इंडिया। अ, तो इसने भी सर मदर कैंडल का ब्रेकआउट किया है सर।
हम्म, नहीं, वो मदर कैंडल इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है।
अच्छा सर।
हाँ, वो मदर कैंडल इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जा ये ऊपर ही रहा है भाई,
ठीक सर। ये भी ऑल टाइम हाई पे ही है शायद सर।
ऑल टाइम हाई पे है। इसका भी देखो नया लाइफ टाइम हाई ही लगेगा। हम्म, ये ऊपर ही जाएगा।
अ, तो इसमें अगर ऐसी कंडीशन है तो इसमें क्या ट्रेडेबल है क्या सर?
हाई,
सर क्या
बिल्कुल हाई लो हाई, प्राइस अपने हाई को ब्रेक कर देगा, बाई करोगे।
लो प्रो
लो प्रोटेक्टेड है पूरी तरह से ना।
जी जी सर।
यहाँ पर भी देखिए ये वाला भी, और फिर ऊपर चला गया। जो भी कैंडल मेरी स्विंग लो क्रिएट करेंगे, जो कैंडल स्विंग लो लगाएंगी, उसका हाई एक रेजिस्टेंस होता है, हाई रेजिस्टेंस।
जी। जी सर।
तो प्राइस क्या कर रहे हैं, रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, अगेन रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, फिर से प्राइस अपने सपोर्ट पर है। तो अप साइड की तरफ इसका एक सपोर्ट एरिया है, अप साइड की तरफ एक रेजिस्टेंस और नीचे इसका एक सपोर्ट पॉइंट है। तो नीचे की तरफ गिरना थोड़ा सा मुश्किल है, मे बी चांस है ऊपर की तरफ ही भागेगा।
तो अचानक से ट्रेड मत कर देना, थोड़ा सा सिग्निफिकेंस इसके अंदर क्रिएट होने तो कोई डिक्रीजिंग या Falling Rose बन जाए अपना, या फिर कोई मदर कैंडल फॉर्म हो जाए, कुछ ऐसा, क्योंकि लेवल तो अपने पास हो गए हैं और ओवरऑल मोटा मोटा हम ये देख पा रहे हैं कि रेजिस्टेंस एक अप ट्रेंड में है।
ठीक है। जी। जी जी सर।
कोई भी एक सिग्निफिकेंट फॉर्मेशन यहाँ पर बनने तो उसके बाद में ट्रेड कर देना।
तो ठीक है तो तो एस बी आई लाइफ अभी ठीक है ना सर ट्रेड के लिए?
वो बिल्कुल परफेक्ट है।
ठीक है, थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
उसको हाँ उस, शुक्रिया। उसको लॉन्ग टर्म के लिए भी लेकर के रख सकते हो, अच्छा पैसा देगा।
ओके सर।
हाँ
जी सर, जी सर, ठीक है, thank you sir.
Okay welcome. Tapan साहब जी, तपन साहब कहिए, थोड़ा सा तेज़ बोलिए, आपकी आवाज़ नहीं आ रही।
टू कैंडल का रेड में। सर टू कैंडल का रेड में Falling Rose बनता है अपना, उसमें अपन सर डिलीवरी परसेंटेज को अपन कंसिडर करेंगे क्या सर?
हाँ हाँ। हम्म कर सकते हैं, कर सकते हैं, कर सकते हैं।
जैसे डिलीवरी परसेंटेज, जैसे कि सर अ, एक एग्जांपल है नेस्ले इंडिया का,
हम्म
तो उसका चार्ट देखिए सर आप, अ, उसके अंदर लास्ट में डिलीवरी परसेंटेज अबव 66% है
हम्म अच्छा,
और ये पैटर्न भी ऐसे,
वेबसाइट में कुछ हो गया क्या इसमें? सर्वर वगैरह डाउन हो गया इसके? देख लीजिएगा इसको, सही है, जो चीज़ आप कंबाइन करना चाह रहे हो सही है, कर सकते हो।
क्योंकि सर क्वेश्चन यही है कि जैसे कि अभी 22 को जो डिलीवरी परसेंटेज था वो 57 था और उसके नेक्स्ट डे जो डिलीवरी परसेंटेज है वो 67% है 23 को, तो मतलब क्वांटिटी भी उठ रही है और ये Falling Rose का अपना पैटर्न भी मतलब कंफर्मेशन हो रहा है और ये सपोर्ट के ऊपर भी आया हुआ है, मतलब सपोर्ट इसने ले रहा है, ये 7 अगस्त की कैंडल का सपोर्ट ले रहा है,
अच्छा। ओके। हाँ बिल्कुल सही है। हम्म, समझ गया। हम्म
तो यहाँ से चांसेस है कि मतलब एक बार बाइंग आ सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल, यहीं से उठाइएगा इसको।
Okay sir, thank you sir.
हाँ बिल्कुल सही जा रहे हो, बहुत बढ़िया है। ओके तपन, ओके, बहुत हम्म, अच्छा, मतलब जो चीज़ हम समझाना चाह रहे हैं वो यही है। फॉर्मेशंस अपनी जगह पर और आपके लेवल्स जो आप देखोगे कहाँ पर आप वो फॉर्मेशन देख रहे हो वो जगह अपनी जगह पर, दोनों को मिला करके काम करना है, कहीं पर भी नेकेडली फॉर्मेशन देख के काम नहीं करना। सौरभ माइक म्यूट कीजिए।
नमस्ते सर।
नमस्कार सौरभ, नमस्कार।
सर, जो पूछना चाह रहा था तो पूछ लिए, वही मैं भी पूछना चाह रहा था सर कि जैसे मेरा फॉर्मेशन बन रहा है सर, मैं जैसे वही पूछना था कि उसको भी एनालाइज करना है कि नहीं करना है।
अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म
तो जैसे कि सर मैंने अभी वो डिवीज लेबो लेबोरेटरीज का चार्ट खोल के रखा है सर, थोड़ा सा रीडिंग कर रहा था, एक बार खोलेंगे तो थोड़ा समझ में आएगा।
हम्म हम्म
फिर यहाँ से एक अच्छा सपोर्ट बन रहा है सर यहाँ से, और यहाँ से डिक्रीजिंग लो भी बन रहा है।
हम्म, बिल्कुल। हम्म
बस वही था सर कि मेरे को उम, जो आपने वेबसाइट में बताया है डिलीवरी वॉल्यूम्स को, उसको बस चेक करूँ तो हर बार चेक करना है या फिर मतलब देखना है हर बार, वही पूछना था बस।
हम्म,
फिलहाल तो कॉन्सेप्ट।
ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि हर बार आप देखो उसको, या हर स्टॉक को जब देखने से पहले आप डिलीवरी चेक करो, उठी है तभी ट्रेड करोगे, नहीं, ऐसा नहीं।
हम्म,
नहीं उठी डिलीवरीज तो भी ट्रेड हो सकता है।
ठीक।
हाँ, डिलीवरी वॉल्यूम वाले जो ब्रेकआउट के स्टॉक्स होते हैं ना, उनको ट्रेड अगर करना है, ये प्राइस एक मदर कैंडल में है, अंदर क्वांटिटीज भी ब्रेकआउट हो रही हैं और डिलीवरी वॉल्यूम्स भी अगर ब्रेकआउट हो रही हैं, तो वो आपके लेवल को एक एक्स्ट्रा एडवांटेज दे देती है,
हम्म, अंदर में। ठीक ठीक। ठीक सर।
ब्रेकआउट की स्ट्रेंथ मिलती है उससे। तो गलत एजम्पशंस मत कर लीजिएगा इससे कि वही स्टॉक हमें ट्रेड करने हैं जिसमें डिलीवरी वॉल्यूम्स ज़्यादा होंगी, ऐसा कुछ नहीं है।
ठीक सर, बाकी ये जो मार्किंग है सर सही है ना?
सारी सही है बिल्कुल।
ठीक है सर, वैसे कोई डाउट नहीं है, पूछेंगे अगर कोई समस्या हो तो।
हम्म, ठीक है, ओके सर, ओके। राजू साहब माइक म्यूट कीजिए अपना।
अ, सर मेरा जो एप्लीकेशन है ना, तो वो अनइंस्टॉल किया था मैंने, जो ऑथेंटिकेट मांग रहा, ऑथेंटिकेशन मांग रहा था वो बार बार, तो अनइंस्टॉल किया था।
हम्म, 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 हम्म।
लेकिन अनइंस्टॉल करने के बाद वो अभी इंस्टॉल ही नहीं हो रहा है।
आपको कोई नई एप्लीकेशन मिली थी?
नहीं।
Whatsapp पर हाई कीजिए जरा, अभी कीजिए।
Okay second sir. Yes sir किया।
इसका यूज़ कीजिएगा, पासकोड आपका वही रहेगा।
ओके सर।
हाँ, पासकोड वही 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 पासकोड वही सीरियल की, सीरियल की सेम रहेगी आपकी।
और सीरियल के वही वही एंटर करना है?
और इसके बावजूद भी अगर नहीं चल रहा है, चल जाएगा वैसे तो, फिर भी अगर नहीं चला तो फिर यहाँ आप हमको मंडे को एक बार बता देना, क्योंकि कल संडे, कल बंद रहता है अपना, जो सपोर्ट टीम है वो ऑफ रहती है।
Okay sir. Okay okay, thank you sir.
Okay, लेकिन अगर नहीं चला तो मंडे को किसी भी हाल में बता दीजिएगा, कॉल कर दीजिएगा, नहीं तो Whatsapp पर मैसेज कीजिएगा, एक बार हमें इन्फॉर्म जरूर कर दीजिएगा, वो हो सके तो कॉल ही कर दीजिएगा। प्रतीक साहब माइक म्यूट कीजिए अपना। आशीष, आशीष माइक म्यूट कीजिए। शेख साहब माइक म्यूट कीजिए।
हेलो सर, आवाज आ रही है?
जी हाँ क्लियर है।
सर मैं तो मेडिसिन शॉप पर काम कर रही है वो, इसलिए वो आज छुट्टी दिया नहीं, इसलिए मैं तो अभी अभी ज्वाइन किया था। लेकिन अ, क्या अ, किसके पर क्लास है वो भी मालूम नहीं है। अब मैं ज्वाइन हो गई।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम रिकॉर्डिंग आपको भेज देंगे क्लास की।
Okay sir, okay.
आशीष कहिए।
नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार।
अ, सर ये मदर कैंडल का जो कॉन्सेप्ट था वो अ, इसके बारे में डाउट था, वो उसका क्या क्राइटेरिया रहता है, क्योंकि उसका सेशन नहीं हुआ है हमारा।
हम्म। सब पता चलेगा, सब पता चलेगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, सब पता चल जाएगा आपको।
अच्छा, उसके बारे में बताएंगे आप मदर कैंडल के बारे में?
हाँ, पूरा एक वीडियो हम शेयर करेंगे उसका, उसकी प्रॉपर क्लास होगी। बाकी तब तक नॉर्मल जो यूज़ आप करते हो मदर कैंडल का वैसा करो, वो तो सम, वो तो मालूम ही होगा ना इनसाइड बार या कैंडल क्या होती है मदर कैंडल।
ठीक। ठीक।
बाकी जो वीडियो हम उसका शेयर करेंगे वो देखिएगा।
हाँ सर जी उतना आइडिया तो है सर जो आप बता रहे हैं।
हाँ हम्म, बस तब तक अपना ये इस तरह,
मतलब एक बिग कैंडल है उसके अंदर कैंडल बन रही है उसको आप मदर कैंडल कहते
हाँ बस बस अब जो अंदर जो कैंडल बन रही है उसकी वॉल्यूम ज़्यादा होगी और जिस कैंडल के अंदर बन रही है उसकी वॉल्यूम कम होगी।
हैं।
तो इतना हम लोग उसके अंदर एडिशनल करते हैं वॉल्यूम्स को लेकर के।
ठीक
और ये जो कैंडल होगी मदर कैंडल, इसका यूज़ करते हैं बिल्कुल अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर।
और सर मदर कैंडल और मास्टर कैंडल दोनों अलग रहेंगे?
लगभग तो सेम ही रहती है, हल्का फुल्का फर्क होता है उसके अंदर। चलिए ठीक है फिर, थैंक यू सभी लोगों को। और कल की जो क्लास की टाइमिंग है हम आपको शेयर कर देंगे। कल अपना ट्रेड डिस्कशन होगा तो सब लोग ज्वाइन कीजिएगा उसको। जो चीज़ें इस वीक हमें पढ़नी थी, जो चीज़ें रीड करवानी थी हमने बताई आपको, ठीक है। कल की टाइमिंग वगैरह सब ग्रुप में आपको इन्फॉर्म कर दी जाएगी, ठीक है। फिर थैंक यू सभी लोगों को और मिलते हैं फिर।